ओके, माइक देखना, माइक स्टार्ट। चलो तो एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है, ठीक है। जो जो आपकी क्लास थी वो 10 मिनट लेट हो गई क्योंकि Examपुर पे क्लास लाइव हो नहीं पाई थी और एसएससी पे बराबर चल रही थी, ठीक है। तो एक बार सभी का स्वागत है, थोड़ी सी मिस्टेक हो गई है इसलिए क्लास आपकी 10 मिनट लेट हो, लेट हो गई है। तो एक बार फिर से सभी का स्वागत है आप सभी का वीकली करंट अफेयर में, जिसके साथ मेरे साथ आज आप लोग यहाँ पर 23 जनवरी से 29 जनवरी की महत्वपूर्ण करंट अफेयर यहाँ पर कवर करने वाले हो। जैसा कि आप जानते हो ये क्लास डेली सुबह मॉर्निंग में करेक्ट 5 बजे आपकी होती थी, ठीक है। डेली सुबह इस क्लास की जो टाइमिंग है, डेली सुबह इस क्लास की जो टाइमिंग है ये करेक्ट 5 बजे आपकी होती थी। तो आज आप इस क्लास में मेरे साथ वीकली करंट अफेयर की क्लास को कवर करने वाले हो, ठीक है। वीकली करंट अफेयर की क्लास को कवर करने वाले हो। तो Examपुर पे और अपने एसएससी एग्जाम Examपुर पे क्लास वैसे सुबह 5 बजे होती थी, लेकिन अगर आप लोग मेरे साथ इस क्लास को डेली रेगुलर करना चाहते हो, जिस प्रकार से मेरा तरीका है, जिस प्रकार से आप लोग करंट अफेयर क्लास करते हो, अगर इसी प्रकार से आपको करंट अफेयर की क्लास चाहिए तो आप मेरे साथ डेली सुबह 5 बजे एसएससी एग्जाम सुबह Examपुर पर मिलना मत भूलना, एक नए अवतार के साथ, एक नए सेशन के साथ। तो चलते हैं आज के पहले क्वेश्चन पे जो वीकली करंट अफेयर के तहत आप लोगों के लिए उपस्थित है। और ये रहा आज का पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। किस राज्य ने वरिष्ठ नागरिकों को सामाजिक न्याय दिलाने के उद्देश्य से एल्डर लाइन नाम की एक हेल्पलाइन का शुभारंभ कर दिया? तो याद रखना, फटाफट से आपको याद रखना है, हमारा जो गुजरात है, गुजरात के अंदर आपको पता है, गुजरात क्या भारत में किसी भी राज्य को उठा लो, कोविड नाइनटीन की तरफ जब आप जाओगे तो हर राज्य की स्थितियां बहुत ज्यादा खराब है। और अभी हाल में आपको पता होगा एक और दक्षिण अफ्रीका जो अपने देश अफ्रीकी देश, उनमें से एक और नया वायरस आया है जो चाइना के द्वारा शोध किया गया है, जो कोविड नाइनटीन का अब तक का सबसे बड़ा स्ट्रेन या सबसे घातक वायरस है। अभी हाल में इसकी खोज की गई है, जो हम लोग कल की करंट अफेयर की क्लास में कंटिन्यू करने वाले हैं। बस आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि एकदम दबा के दिमाग से तेज ये सारे सेशन को कवर कर जाओ। इसमें लगभग आपके 75 एमसीक्यू होंगे, 75 एमसीक्यू हैं जो वीकली करंट अफेयर्स के हैं। इसी के साथ 75 एमसीक्यू आप लोग मेरे साथ कवर करने वाले हो 2021 के महत्वपूर्ण। क्लियर? तो आज का पहला क्वेश्चन का आंसर गुजरात एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। और याद रखना 14,567 इस हेल्पलाइन का नाम था, 14,567 नाम की एक हेल्पलाइन थी जिसको शुभारंभ अभी हाल में गुजरात सरकार के द्वारा किया गया था। सर 5 बजे से क्लास लगाइए ना सर, 6 बजे क्लास, आ, दूसरा क्लास रहता है प्लीज सर। आस्था कुमारी जी, ये क्लास कल से सुबह पांच बजे ही होगी। अभी संजीत सर थे नहीं, इसलिए क्लास Examपुर के साथ चलती थी, इसलिए क्लास छह बजे हो गई थी। वैसे ये क्लास आपको सुबह पांच बजे ही मिलेगी, परेशान मत होइए, ठीक है। नेक्स्ट है दूसरा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, किस केंद्र शासित प्रदेश में स्थित रियासी जिले में जेरी बस्ती को देश का पहला दुग्ध गांव घोषित किया गया है? याद रखना, जो आप लोग जैसे Examपुर जो मेन चैनल पे कल स्टूडेंट कह रहे थे कि सर कुछ क्वेश्चन आप लेट करा देते हो, मैं हम लेट नहीं कराते हैं, जो मेरी आप लोग Current Affairs करते हो ये प्रॉपर तरीके से डे बाय डे है। अगर इन्हीं क्वेश्चन को, जैसे ये क्वेश्चन है अदर चैनल्स पे देखोगे या कहीं भी देखोगे तो ऐसे क्वेश्चन आपको उस दिन से दो या तीन दिन बाद प्रोवाइड कराए गए हैं। लेकिन हम लोग क्या करते हैं, टॉपिक तुरंत का तुरंत निपटाते हैं, कोई क्वेश्चन पेंडिंग नहीं रहता है, ठीक है। तो किस केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है जिसका नाम है दुग्ध गांव, दुग्ध गांव घोषित कर दिया गया रियासी जिले में। गांव का नाम है याद रखना जेरी बस्ती, गांव का नाम आपको याद रखना है जेरी बस्ती। तो ये हमारे जम्मू कश्मीर के अंदर है। कहां पर है? जम्मू कश्मीर के अंदर है। सबसे पहले याद रखना नेशनल डेयरी डेवलपमेंट अगर बोर्ड की बात की जाए, जिसके फाउंडर के रूप में वर्गीज कुरियन को जाना जाता है। किसको जाना जाता है? याद रखना जो वर्गीज कुरियन थे, वर्गीज जो कुरियन थे, इनको याद रखना श्वेत क्रांति का जनक भी कहते हैं। क्या कहते हैं? श्वेत क्रांति का, भारत के अंदर श्वेत क्रांति का जनक भी कहा जाता है। इन्हीं के द्वारा भारत के अंदर किसका शुभारंभ किया गया था? नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड का। नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड ने दुग्ध का उत्पादन करने के लिए सबसे बड़ा समझौता याद रखना लद्दाख के साथ किया, जो पहला यूनियन टेरिटरी बन गया जिसके साथ हस्ताक्षर किए गए। दूसरा समझौता, दूसरा सबसे बड़ा समझौता याद रखना डेनमार्क ने, जय डेनमार्क याद रखना, डेनमार्क को हम लोग मतलब दूध की डेयरी कहा करते हैं। याद रखना डेनमार्क का उपनाम है दूध की डेयरी, उपनाम तो नहीं है लेकिन दूध की डेयरी के रूप में जानते हैं। डेनमार्क के साथ सबसे बड़ा समझौता किया है राजस्थान सरकार ने। किसने किया है? याद रखना राजस्थान सरकार ने सबसे बड़ा समझौता किया है किसके साथ? तो डेनमार्क के साथ दुग्ध उत्पादन को लेके। और इस क्वेश्चन का आंसर जम्मू कश्मीर एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, ये रहा आपका Jeri Basti of Reasi district in Jammu and Kashmir declared as the first milk village of the state, यानी कि यूनियन टेरिटरी। यहां पर आप लोग यूटी रखोगे। नेक्स्ट है, हाल में जितेंद्र सिंह द्वारा किस राज्य में मोबाइल कोविड जांच सुविधा सुविधा का शुभारंभ किया गया है? In which state mobile covid testing facility was recently launched by Jitendra Singh? तो याद रखना हमारे जो जितेंद्र सिंह है मिनिस्टर तो आप जानते ही हो, लेकिन अगर जितेंद्र सिंह की बात की जाए, ये पहली बार नॉर्थ ईस्ट में, नॉर्थ ईस्ट का मतलब कल से परसों से तीन दिन से लगातार हम पढ़ा रहे हैं आपको, जिनको आप लोग सेवन सिस्टर के रूप में जानते हो, सेवन सिस्टर के रूप में जानते हो। और इन्हीं सेवन सिस्टर में एकमात्र जो राज्य है इसको आप लोग सिक्किम जानते हो, जो भाई के रूप में कहलाता है। इसको हम लोग क्या कहते हैं? इन सेवन सिस्टर्स के भाई के रूप में जानते हैं। तो याद रखना अभी हाल में जितेंद्र सिंह के द्वारा मोबाइल कोविड जांच सुविधा केंद्र जो नॉर्थ ईस्ट का पहला होगा, ये नॉर्थ ईस्ट का पहला होगा कोविड नाइनटीन को चेक करने के लिए, इसका शुभारंभ आपको याद रखना है आपके मिजोरम के अंदर किया गया। नेक्स्ट ये रहा आपका doctor Jitendra Singh launched mobile covid testing facility for north east from Mizoram. Next है क्वेश्चन नंबर आपका फोर्थ, भारत ने किस देश के साथ हरित ईंधन पर संयुक्त अनुसंधान और विकास कार्य शुरू करने पर अनुबंध करार किया है? रसिया के साथ, फ्रांस के साथ, इजराइल के साथ और डेनमार्क के साथ। सबसे बड़ी बात याद रखना, अगर हम लोग ग्रीन की बात करते हैं, जहां पे आपका एक शब्द आपको मिल जाए ग्रीन, जैसे ही ग्रीन मिला वैसे ही दो आपके जो आ, दो क्या एक मानो, एक राज्य आपके सामने होना चाहिए जिसका नाम होना चाहिए आपके दिमाग में डेनमार्क। डेनमार्क क्या करता है, भारत के अंदर जितनी भी ग्रान, ग्रीन क्रांति है, कह सकते हो एग्रीकल्चर से संबंधित या ग्रीन प्रॉपर तरीके से सब कुछ ग्रीन, तो याद रखना क्योंकि ये जो डेनमार्क है, ये जो डेनमार्क है ये दुनिया का पहला देश है। दुनिया का पहला देश सर किस मामले में है? डेनमार्क दुनिया का पहला देश इस मामले में है जिसने आर्टिफिशियल आइलैंड स्थापित कर दिया। आर्टिफिशियल याद रखना, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे आधारित इसने क्या कर दिया है, हाथों से बना हुआ एक आइलैंड स्थापित कर दिया। कहां पे स्थापित किया है? डेनमार्क के पास में। तो याद रखना इसी डेनमार्क ने भारत के साथ किस क्षेत्र में हरित ईंधन पर संयुक्त अनुसंधान और विकास कार्यक्रम शुरू किया है। लेकिन अगर आपसे पूछ दिया जाए जेट जीरो मिशन, याद रखना जेट जीरो, फटाफट से कमेंट करो, जेट जीरो जो मिशन है ये हरित, ये किस पे आधारित है? तो ये हरित ईंधन पर आधारित है, बायोडीजल पे आधारित है। तो ये बता दो जेट जीरो मिशन किस देश के द्वारा शुरू किया गया है? और उसने कहा है कि 2050 तक हमारे जो जेट फाइटर्स होंगे ये किसी भी प्रकार के ईंधन का प्रयोग नहीं करेंगे। ये अगर किसी भी प्रकार के ईंधन का प्रयोग करेंगे तो वह एक प्रकार का बायोडीजल ही होगा। तो जेट जीरो मिशन किसने लॉन्च किया? तो याद रखना इस मिशन को किया गया है यूके के द्वारा। किसने लॉन्च किया है? यूनाइटेड किंगडम के द्वारा इसको लॉन्च किया गया। नेक्स्ट है India Denmark green to initiative joint research and development green fuel green including hydrogen, that's all. Next question, हाल में भारत ने किस देश के साथ तकनीकी नवाचार कोष 14F पर वर्चुअल बैठक का आयोजन किया? सबसे पहले याद रखना ये सर 14F क्या है, तो याद रखना ये जो आपका 14F है ये भारत ने सबसे बड़ा भारत का समझौता है। ये समझौता अभी हाल में हमारे भारत ने किसके साथ किया है? तो याद रखना इजराइल के साथ सबसे बड़ा समझौता किया है। और ये समझौता भारत ने सबसे पहले 1 सितंबर 2021 में आयोजन किया। इसका सेकंड समझौता हुआ था लेकिन उससे कोई मतलब नहीं है। और ये क्या है? ये एक प्रकार का नवाचार कोष है। सर नवाचार का मतलब लाइक इनोवेशन। क्या किया जाएगा? याद रखना इनोवेशन, या डबल एन है, इनोवेशन किया जाएगा, नवाचार किया जाएगा। इसमें होगा एक फंड, दोनों देश मिलके दोनों देशों को आपसी संबंधों के साथ नवाचार, उससे भी ज्यादा यानी कि देशों को एक दूसरे की सहायता करके आगे बढ़ाएंगे, एक दूसरे की वैज्ञानिकता की जो सहायता होती है उनके साथ में। तो क्वेश्चन का आंसर क्या याद रखोगे? इजराइल आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और क्वेश्चन में कहा है कि वर्चुअल बैठक, तो जब समझौता इजराइल के साथ हुआ है तो बैठक भी इजराइल के साथ होगी। जब लगन चढ़ी है किसी के साथ, भाई साहब शादी भी तो उसी के साथ करोगे, तो वो आ गया क्वेश्चन, क्वेश्चन का आंसर हो गया आपका इजराइल। कोई ऐसा है जो लगन किसी और के साथ चढ़ाए, शादी किसी और के साथ करे? ऐसा तो नहीं है ना कोई इस क्लास में? याद रखना ये रहा आपका 14F यानी कि 14F, partners and technology, India and Israel. ठीक है, हर क्वेश्चन के बाद आपके साथ एक प्रूफ होगा जो न्यूज का होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट है 6, किस वर्ष शुरू की गई दीनदयाल उपाध्याय अंत्योदय योजना के तहत हाल में कृषि पोषक उद्यान लगाए गए? न्यूट्रिएंट जो वीक चलाया गया था, इसी वीक में याद रखना 2016 में एक योजना स्टार्ट की गई थी जिसका नाम है दीनदयाल उपाध्याय अंत्योदय योजना। लेकिन ये सच में देखा जाए तो ये क्वेश्चन गलत है। दीनदयाल उपाध्याय योजना स्टार्ट 1999 में हुई थी, है ना। उसके बाद सर क्या हुआ, 1999 के बाद में याद रखना ये जो 1999 है इसके बाद में इसको लगातार दो बार क्या किया गया है, चेंज किया गया, अलग-अलग इसके नाम भी रखे गए। तो आपको बस इस योजना, ये अगर योजना पूछ दी जाए तो बता देना दीनदयाल उपाध्याय योजना। जब हमने आपको ये क्वेश्चन करवाया था 23 तारीख को, 24 तारीख को, तो हमने आपको इसके साथ साथ सारी योजनाएं कवर कराई थी अगर आपको याद हो, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर 2016 हो जाएगा। इसके तहत याद रखना 76,000 क्या किए गए हैं, याद रखना 76,000 पौधे लगाए गए हैं और ये सारे हर्बल प्लांट होंगे। और दुनिया में, दुनिया की बात कर रहे हैं, देश की नहीं, पूरी दुनिया में 800 किलोमीटर हर्बल प्लांटेशन करने वाला भारत का एकमात्र राज्य कौन सा है? तो ये आपका उत्तर प्रदेश है, यानी कि हमारे आपके मिर्जापुर गुड्डू भैया, यानी कि हमारे अरे यार मोदी योगी जी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 7, हाल में किस भारतीय महिला टेनिस खिलाड़ी ने सेवानिवृत्ति की घोषणा कर दी है? चलो भैया तुम भी निकल लो। तो सानिया मिर्जा का आप नाम याद रखोगे। सानिया मिर्जा भारत की पहली महिला ऐसी बनी थी जिन्होंने जिन्होंने डब्ल्यू प्रतियोगिता जीती थी। याद रखना, रट्टा मार लो। इन्होंने वर्ष 2005 में, वर्ष 2005 में पहली बार डब्ल्यूटीए प्रतियोगिता जीती थी। इसके बाद में दूसरी भारतीय महिला बनी थी अंकिता रैना। नाम क्या था इनका? नाम याद रखना, Ankita R A I N A, Ankita Raina Bharat की दूसरी महिला बनी थी जिन्होंने डब्ल्यूटीए प्रतियोगिता बाद में जीती। सबसे पहले सानिया मिर्जा ने। ये वही सानिया मिर्जा हैं जिन्हों, जिनको याद रखना यूएई का, यूएई का गोल्डन वीजा प्राप्त करने वाली, गोल्डन वीजा प्राप्त करने वाली भारत की पहली महिला बनी है। ठीक है, चलिए भाई नेक्स्ट है India tennis star Sania Mirza announce retirement from the sport by the end of 2022 season. और आपको याद होगा अभी इस वर्ष, वर्ष 2021 में जितने भी एग्जाम हुए हैं, जितने भी हो सके हैं, कोविड नाइनटीन को हटा के जो भी एग्जाम हुए हैं, सभी एग्जाम में हर शिफ्ट में एक क्वेश्चन आया है रिटायरमेंट का। इसीलिए जब हमने आपको सानिया मिर्जा वाला क्वेश्चन कराया था तब हमने आपको रिटायरमेंट की पूरी लिस्ट करवाई थी। और जब जब रिटायरमेंट आता है तब तब हम आपको रिटायरमेंट करवाते हैं कि कौन से देश के किस खेल, किस खेल से संबंधित थे और क्यों ये चले गए, सब करवाते हैं ना, इस बात को याद रखना। ठीक है, UAE golden visa okay, UAE मैंने आपको कल कराया था पूरा का पूरा। ठीक है भाई, यूएई के जो क्वेश्चन है जो पूरा का पूरा आपने मेरे साथ कल के दिन कवर किया था। Hello I am missing Sanjeet sir. नहीं नहीं नहीं, संजीत सर आपके आ जाएंगे, परेशान मत होइए। आपके संजीत सर कल आपको इसी चैनल पे दिखाई देंगे, ठीक है, आप परेशान मत हो। आज थोड़ा सा मेरे साथ हमें मिल लो, आरजी परिहार व्लॉग्स जी, आज मेरे साथ निपट लो, कल से आपके संजीत सर आ जाएंगे। जैसा आप पढ़ते थे उनके साथ वैसा आप पढ़ सकते हो। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 8। और हाँ, आपको लग रहा होगा ये क्लास हम अलग से करवा रहे हैं, तो बिल्कुल ये क्लास बिल्कुल अलग से है, क्योंकि आ, ये क्लास पूरे यूट्यूब को चैलेंज देती है। ये जो क्लास आपके सामने चल रही है ये संजीव सर से अलग नहीं है, ये पूरे यूट्यूब से अलग है। पूरा यूट्यूब जो भी करवाता हो उससे सबसे यूनिक क्लास है, सबसे तेज और जबरदस्त खबरों के साथ में और ऑन टाइम की खबरों के साथ में। हाँ, वो बात अलग है कि आपको अच्छी चीज ज्यादा पसंद नहीं है, बट कोई बात नहीं। किस राज्य ने अपनी भाषा के प्रति जागरूकता के लिए कोक बोरोक दिवस के रूप में मनाया है? और याद रखना ऐसा क्वेश्चन आपको मिलेगा, कोक बोरोक एक प्रकार की भाषा भी है, एक प्रकार की ट्राइब से भी संबंधित है, तो पॉइंट बी नोटेड, याद रखना पॉइंट बी नोटेड। और सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट होगा ये क्वेश्चन आपका हो जाएगा त्रिपुरा का। किसका? त्रिपुरा का। और सबसे महत्वपूर्ण बात त्रिपुरा का आपको ध्यान रखना है Tripland, T R I P L A N D, जो ट्रिपलैंड मांगा जा रहा है, एक नया राज्य जो सिर्फ और सिर्फ ट्राइब से संबंधित होगा। किससे? ट्राइब से। याद रखना ये भी जो त्रिपुरा है ये नॉर्थ ईस्ट स्टेट का नॉर्थ ईस्ट का राज्य है और त्रिपुरा में ट्राइब से संबंधित एक नया राज्य यानी कि ट्रिपलैंड मांगने की घोषणा चल रही है, जो यूपीएससी तक का टॉपिक बन जाता है। लेकिन ये ट्रिपलैंड में कौन-कौन शामिल होगा, तो याद रखना इसमें आपका एक तो बांग्लादेश के मुद्दे को शामिल है और इसमें एक आ जाता है हमारा भारतीय राज्य त्रिपुरा। इसीलिए इन दोनों के बीच में एक ब्रिज, ब्रिज बन रहा है, इसका नाम है फैनी ब्रिज। नाम क्या है याद रखना, B R I D G E, Feni bridge. अगर आपके एग्जाम में पूछ दिया जाए, जो फैनी रिवर पे ही बनाया जा रहा है, कहां पे बन रहा है, वो भी आपको ध्यान देना है। तो क्वेश्चन का आंसर त्रिपुरा हो जाएगा। अगर आप लोग पॉलिटी की बात करो, पॉलिटी भी आप लोग पढ़ते होगे, जैसे ही पढ़ते हो हमें नहीं पता है, ठीक है, तो उस पॉलिटी में याद रखना जो आठवीं अनुसूची है, आठवीं अनुसूची जो भाषाओं से संबंधित है, उसमें काकबोर जो कोक बोरोक भाषा है वो सम्मिलित नहीं है, ठीक है। आज ही नहीं सर, एक ही टीचर पढ़ाए, चाहे वो जैसे ही पढ़ाए, अच्छे एक दिन आप और संजीत सर, चाहे आप ही पढ़ाओ या संजीत सर, अच्छा हम समझते हैं, कोई बात नहीं। देखो हम अपनी आपकी भावनाओं की कदर करते हैं, आपकी क्या, मेरा भी यही होता है, किसी टीचर से रेगुलर हो तो रेगुलर समझ में आता है, बट आप परेशान मत हो। थोड़ा सा कभी कभार टीचर जैसे वो कहीं घूमने गए हो या तबीयत खराब हो या ऐसी सिचुएशंस हो जाती है, इसीलिए हम इस क्लास को कंटिन्यू कर रहे हैं, नहीं तो आपके संजीत सर इस क्लास को कंटिन्यू करते। और हाँ, अपना अपना पढ़ाने का तरीका अलग होता है, हर टीचर अपने आप में बेस्ट है और बेस्ट देने की कोशिश करता है। वो बात अलग है कि एग्जाम ओरिएंटेड है या नहीं है, वो आपको पहचानना पड़ता है, है ना। तो भाई इतना है, आप परेशान मत हो, कल से आपके संजय सर आ जाएंगे, ठीक है। ये रहा आपका त्रिपुरा की सबसे महत्वपूर्ण ट्राइब्स, याद रख लेना। और त्रिपुरा का याद रखना 19 जनवरी को 2022 को कोक बोरोक दिवस के रूप में प्रत्येक वर्ष इस दिवस को त्रिपुरा के द्वारा बनाया जाता है। डन। नेक्स्ट है नौ, हाल में विमोचित पुस्तक the legend of Birsa Munda किसके द्वारा लिखी गई है? Romila Thapar, Tuhin S Sinha, A Y Qureshi, doctor Abhinava Kire. तो याद रखना इस पुस्तक को तुहिन ए सिन्हा के द्वारा लिखा लिखा गया है। बिरसा मुंडा किससे संबंधित थे? जनजातियों का प्रतिनिधित्व करते करता थे और इस पुस्तक को विमोचित किया है महाराष्ट्र के गवर्नर भगत सिंह कोश्यारी के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ये रही आपकी पुस्तक बिरसा मुंडा, लिखी है तुहिन ए सिन्हा के द्वारा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 10, हाल में ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी प्रेस ने किस शब्द को 2021 का children of children word of the year के रूप में घोषित किया है? तो याद रखना, अगर हम लोग दिमाग लगाना थोड़ा सा, बच्चों की बात की जाए तो बच्चों को सबसे बड़ी चिंता कौन सी है कि उनका पढ़ाई में मन नहीं लग रहा है, because क्योंकि कोविड नाइनटीन सिर पे मंडरा रहा है, तो क्या खाई जा रही होगी उनको, चिंता ही तो खा जा रही होगी। और चिंता को आप लोग किस नाम से जानते हो? एग्जिटी के नाम से जानते हो। जब हमने आपको ये क्वेश्चन कराया था तो हमने आपको 2020-21 के सारे महत्वपूर्ण वर्ड ऑफ द ईयर जो चुने गए थे सारे नोट करा दिए थे। नेक्स्ट है, लेकिन अब ये मत कहना कि सर अभी भी कवर कराओ, नहीं, ये सिर्फ वीकली सेशन है। इसी के साथ द 2021 Oxford children word of the year anxiety ना, जो नाम है आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, सभी परीक्षाओं के लिए 31 जनवरी आपको पता है, डेली एसएससी एग्जाम Examपुर पे किस संस्थान का startup Bot Lab Dynamics beating the street समारोह में 1000 ड्रोन के साथ प्रदर्शन करेगा। तो याद रखना, सबसे महत्वपूर्ण बात आपको याद रखनी है, टोटल 1000 ड्रोन वो क्या करेंगे, प्रॉपर तरीके से प्रतिनिधित्व करेंगे। तो ये अगर आपसे पूछ दिया जाए कि 1000 ड्रोन किसके हैं, जिसकी एक जिसकी एक स्टार्टअप का नाम है बाट लैब डायनामिक्स, तो आपको याद रखना है IIT Delhi, IIT Madras, IIT Roorkee, IIT Hyderabad. तो क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा आईआई दिल्ली के परिसर में स्थित है बॉटलैब डायनामिक्स, जो 1000, याद रखना 1000 ड्रोन के साथ अपना प्रदर्शन करेगा। और ऐसा करने वाला अपना जो भारत है वो दुनिया का चौथा देश बना है और दुनिया का पहला देश आपको याद रखना है, इसका नाम है यूएसए, 2 पे चाइना, 3 पे यूनाइटेड किंगडम और 4 पे आपको अपना भारत याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 12, हाल में मिया आमोर मोटले निम्न में से किस देश के नए प्रधानमंत्री के रूप में निर्वाचित हुए हैं? Recently Mia Amor Mottley has been re elected as the prime minister of which of the following country? Kuwait, Sweden, Armenia या बारबाडोज। तो क्वेश्चन का आंसर याद रखना, बारबाडोज में अभी हाल में नाम है इनका आमोर मोटले। ये री इलेक्टेड, री इलेक्टेड का मतलब होता है पुनः निर्वाचित, ये यानी कि ये पुनः प्रधानमंत्री बनी है या क्या बनी है, हाँ पुनः अगर प्रधानमंत्री बनी है तो 2020, 21, 22 में जितने भी नए निर्वाचित री इलेक्टेड हैं सारे सारे आपको पता होने चाहिए ना, तो हमने आपको सारे करवाए भी थे। डन। अगला क्वेश्चन, ये रही आपकी चेहरा मत देखना। Barbados prime minister Mia Mottley sworn in after second consecutive election sweep. Barbados America के कैरेबियन क्षेत्र में वेस्ट इंडीज के लेजर एंटिल्स में एक द्वीप देश है, ठीक है, जिसकी कैपिटल का नाम आपके सामने है। कैपिटल यहाँ की होगी इसमें, ये रही आपकी ब्रिंग टाउन, यहाँ की कैपिटल का नाम है। करेंसी का नाम है आपके आ, डॉलर करेंसी का नाम है और प्रेसिडेंट का नाम हो जाता है सांद्रा मैसोन, ठीक है, सांद्रा मैसोन यहाँ के प्रेसिडेंट यानी कि राष्ट्रपति है। प्रधानमंत्री आपके सामने है मिया मोटले। नेक्स्ट, हाल में नरेंद्र मोदी ने किस राज्य के सोमनाथ मंदिर में नए सर्किट हाउस भवन का उद्घाटन किया है? तो याद रखिएगा, Narendra Modi inaugurated the new circuit house building in Somnath temple. तो सोमनाथ टेम्पल कहां पे? गुजरात में स्थित है। दुनिया में एकमात्र मंदिर सोमनाथ ऐसा है, याद रखना, दुनिया का एकमात्र सोमनाथ मंदिर ऐसा है जो इस ऐसी जगह पे स्थित है, अगर उस जगह से, याद रखना, अगर हम लोग पृथ्वी की बात करते हैं, ये जो आपकी पृथ्वी है, अगर पृथ्वी की बात करते हैं, यहां पे मान लो आपका सोमनाथ मंदिर है, नीचे आपका कौन सा है, नीचे की परत को क्या कहते हैं, ग्लोब को अंटार्कटिका, और ऊपर होती है आर्कटिक, पता है ना। तो सोमनाथ मंदिर जो हमारा है ऐसी जगह पे स्थित है, अगर वहां से सीधी लकीर की जाए तो बीच में किसी प्रकार का लैंड नहीं है, कोई जमीन नहीं है, सिर्फ पानी ही पानी है। याद रखना ये एकमात्र विश्व का ऐसा मंदिर हो जाता है। दूसरी बात, सोमनाथ मंदिर जो ट्रस्ट है, सोमनाथ मंदिर का जो ट्रस्ट है, ट्रस्ट के नए अध्यक्ष के रूप में किसको नियुक्त किया गया है? तो याद रखना सोमनाथ मंदिर के ट्रस्ट के अध्यक्ष जो हैं वो हमारे खुद नरेंद्र मोदी हैं। कौन है? याद रखना नरेंद्र मोदी जो देश के प्रधानमंत्री हैं वही इसके क्या है, इस मंदिर के ट्रस्ट के अध्यक्ष हैं। क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? गुजरात हो जाएगा। और एक क्वेश्चन जो हमेशा सोमनाथ मंदिर से आपके एग्जाम में पूछा जाता है वो ये है कि सोमनाथ मंदिर किस शैली की स्थापत्य कला की एक विशेषता है? तो फटाफट से कमेंट कर दो, नागर शैली, कलिंग शैली, चालुक्य शैली या फिर आपकी हेमाडपंथी शैली। तो निम्न में से कौन सी शैली है जो किसमें है, सोमनाथ मंदिर के रूप में की गई है या जैसी भी है? एक बार फटाफट से कमेंट करो। विवेक सर नहीं है यार, क्या है यार, चलिए एक बार फटाफट से बताओ। विवेक सर नहीं है यार, अच्छा ठीक है, चौदह का सी विवेक सर नहीं है यार। यार कॉपी पेस्ट मत किया करो कमेंट को, ठीक है। चालुक्य, जिसका भी आंसर चालुक्य आ रहा है, सी आ रहा है, एकदम करेक्ट है। चालुक्य शैली जो संबंधित है ये वो इसके स्थापत्य कला की एक प्रकार की शैली है। नेक्स्ट, हाल में मणिपुर, त्रिपुरा तथा किस राज्य ने 21 जनवरी को अपना स्थापना दिवस मनाया है? तो याद रखना मणिपुर, त्रिपुरा और आपके मेघालय ने अभी हाल में किस दिन, तो याद रखना 21 जनवरी को अपना स्थापना दिवस मनाया है, ठीक है, स्थापना दिवस मनाया है। ये रहा आपका मेघालय, ये रहा आपका मणिपुर, ये रहा आपका त्रिपुरा, और ये तीनों के तीनों जो राज्य हैं वो नॉर्थ ईस्ट के स्टेट हैं। 21 जनवरी को इन सभी ने अपना पचासवें स्थापना दिवस के रूप में मनाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, हाल में आरबीआई ने Unity Small Finance Bank Limited के बोर्ड में स्वतंत्र अध्यक्ष के रूप में किसको नियुक्त किया है? याद रखना यून-, यूनिटी स्मॉल फाइनेंस बैंक का गठन याद रखना 2021 में हुआ है, ये नई बैंक है इसलिए इंपॉर्टेंट है। तो फाइनेंस बैंक लिमिटेड के बोर्ड में स्वतंत्र अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किसको किया है? विनोद रॉय को, अनिल स्वरूप को, संजीव राजीव माहेश्वरी को, शशिकांत शर्मा को। सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये अपॉइंटमेंट का, अगर आपने ध्यान दिया हो। ये क्वेश्चन पूरा पॉलिटी पे आधारित है। सर कैसे? याद रखना विनोद राय क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। ये भारत के याद रखना कैग थे, ये भारत के कैग थे। कौन से नंबर के कैग थे? तो आपको याद रखना है ये भारत के अंदर याद रखना है ग्यारहवें, ग्यारहवें नंबर के कंट्रोलर जनरल, समझ रहे हो ना बात को, अकाउंटेंट जनरल यानी कि महान्यायवादी लेखा परीक्षक के रूप में जानते हो इनको आप लोग। तो याद रखना विनोद राय भारत के ग्यारहवें कैग थे। अब इनको Unity Small Finance Bank Limited के बोर्ड के स्वतंत्र अध्यक्ष के रूप में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, इस बैंक की स्थापना 1 नवंबर 2021 को हेडक्वार्टर मुंबई महाराष्ट्र में है। चेयरमैन का नाम हो जाता है विनोद रॉय। हाल में हरियाणा ने किस राज्य के साथ सरस्वती नदी को पुनर्जीवित करने के लिए एक अनुबंध करार किया है? तो याद रखना है इसमें दो राज्य शामिल हैं, एक आपका हरियाणा हो गया, दूसरा आपका हो गया हिमाचल प्रदेश। लेकिन इसमें एक और क्वेश्चन निकलता है, इन दोनों राज्यों ने, किन दोनों राज्यों ने, एक आपका हरियाणा, हरियाणा शामिल हो गया, एक आपका हिमाचल प्रदेश, इन दोनों ने पुनः एक और समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया दूसरे दिन, और इन्होंने एक नया डैम बनाने की घोषणा कर दी। क्या कर दी? न्यू डैम बनाने की घोषणा कर दी। इस डैम का सर नाम क्या होगा? तो बद्री डैम। नोट करो कौन सा, बद्री डैम आपको लिखना है। और बद्री डैम में किस और नदी का पानी आएगा सरस्वती के साथ में, तो आपको याद रखना है इसमें एक तो आपकी सरस्वती हो गई, कौन सी? सरस्वती रिवर को मतलब रिवाइव द्वारा किया जाएगा। और इसी में आपको याद रखना है सोन रिवर भी शामिल होगी, इसमें दो रिवर शामिल होगी, एक आपकी सोन और दूसरी आपकी सरस्वती। डन हो गया क्वेश्चन का आंसर हिमाचल प्रदेश। अगला, Himachal Pradesh Haryana to revive Saraswati river that's all. हाल में भारत की पहली पैरा बैडमिंटन अकादमी का शुभारंभ किस शहर में किया जा रहा है? तो याद रखना उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ के अंदर भारत की पहली पैरा बैडमिंटन अकादमी का शुभारंभ किया जा रहा है। ये रही आपकी India first professional para badminton academy to open in Lucknow. Next, हाल में कौन सा राज्य AVGC centre of excellence launch करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया? सोन रिवर, ओके। चलिए, which state has become the first state in India to launch AVGC centre of excellence recently? Kerala, Mizoram, Karnataka या उत्तराखंड? तो क्वेश्चन का आंसर वन लाइनर में याद रखना, कर्नाटक राज्य है जिसने भारत का पहला एवीजीसी सेंटर ऑफ एक्सीलेंस का शुभारंभ कर दिया। सबसे महत्वपूर्ण बात, कर्नाटक सरकार ने महादेवपुरा बेंगलोर कर्नाटक में भारत का पहला AVGC centre of excellence launch किया है। अरे यार हटो पीछे, सबसे मैं इसका फुल फॉर्म कहां गया, ये रहा। याद रखना इसका फुल फॉर्म अगर आपके एग्जाम में पूछ लिया जाए, animation visual effect gaming and comics, इसका प्रॉपर तरीके से फुल फॉर्म है। याद रखना इसका शुभारंभ महादेवपुरा यानी कि बेंगलोर कर्नाटक के अंदर किया गया है। फुल फॉर्म याद रखना एवीजीसी का बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, कुछ भी पूछ सकता है आपके एग्जाम में, तो फुल फॉर्म हो जाएगा animation visual effect gaming and comics. हाल में किसे D S S D C S A double F में international association of working women award से सम्मानित किया गया है? सुष्मिता सेन, नवदीप कौर, प्राजक्ता कोली या कौशल्या शंकर। तो याद रखना क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा सुष्मिता सेन को भी हाल ही में क्या चुना गया है? D C S A double F में international association of working women award से सम्मानित किया गया। प्रथम भारतीय 1994 में आपको पता होना चाहिए यूनिवर्स बनी थी, क्या बनी थी आपको पता होगा, यूनिवर्स बनी थी।
वर्ष 2000 में कौन बना था? तो याद आपको पता होगा लारा दत्ता। कौन बनी थी? लारा, लारा दत्ता बनी थी। और अगर 2021 की बात करते हैं तो कौन बनी है? नवदीप कौर बनी है। क्या बनी है? नवदीप कौर बनी है। प्राजक्ता कोली भारत की पहली अर्थ चैंपियन बनी है, यूएनडीपी से संबंधित अर्थ चैंपियन बनी है, यूएनडीपी से संबंधित। कौशल्या शंकर प्रथम भारतीय हैं जिनको वुमन करेज अवार्ड से सम्मानित किया गया। Woman courage, C O R A U G E, woman courage award को प्राप्त करने वाली प्रथम भारतीय Kaushalya Shankar. Prajakta Koli earth champion, climate champion Navdeep Kaur बनी 2021 में। इनको क्या दिया गया? आ, यूनिवर्स। उसके बाद 2000 में जीती थी लारा दत्ता। उन्नीस सौ चौरानवे में प्रथम भारतीय बनी थी सुष्मिता सेन। इसी के साथ Sushmita Sen won International Association of Working Women Award. आप लोग याद रखना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ठीक है। ये जो क्वेश्चन है, सर आपका नाम क्या है? मेरा नाम नहीं पता आपको, मेरा नाम, नाम मैं क्या रखा है, वैसे मेरा नाम विशाल है, ठीक है, V I S H A L. Next, निम्न में से किस दिन प्रत्येक वर्ष राष्ट्रीय बालिका दिवस के रूप में मनाया जाता है? Which of the following day is observed as national girl child day every year? तो प्रत्येक वर्ष नेशनल गर्ल चाइल्ड डे कब मनाया जाता है, तो बताइए किस दिन मनाया जाता है? तो सबसे पहले याद रखना, पहली बार इसको 4 तारीख को मनाया गया था, 24 जनवरी को इसको प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है। और सबसे महत्वपूर्ण यहाँ पे बात यह होगी कि जब 24 जनवरी को मनाया जाता है तो सृष्टि गोस्वामी, नाम आपने पहले ही सुना होगा, इनका नाम क्या है? सृष्टि गोस्वामी। सृष्टि गोस्वामी इनका नाम है, जो उत्तराखंड के हरिद्वार की रहने वाली हैं। वन डे सीएम, याद रखना, वन डे सीएम बनी थी कब? 2021 में। 24 जनवरी 2021 को प्रथम भारतीय वन डे सीएम मतलब के रूप में बनी गई थी। इससे पहले भी कुछ ऐसा हुआ था, बट ये फर्स्ट इंडियन के रूप में उभरी है, तो इनका नाम याद रखना सृष्टि गोस्वामी हरिद्वार से। और याद रखना पहली बार इसको 4 जनवरी दो हज़ार, 2008 में, मतलब अलग-अलग, अलग-अलग तरीके से इसको है यहाँ पे, अच्छा 4 जनवरी, ठीक है, वैसे स्टार्ट 24 से है, बाद में बदला गया। हाल में कैसे सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है? तो who has recently been awarded the Subhash Chandra Bose आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2022? तो रतन टाटा, अजीम प्रेमजी, विनोद शर्मा, वे प्रवीण राव। सबसे महत्वपूर्ण बात सर, ये 2021 में किसको दिया गया था? तो पता होगा हमारे भंडारी जी को। और पूरा नाम क्या है भंडारी जी का, कमेंट करो फटाफट से। 2021 में यह अवार्ड आपके भंडारी जी को दिया गया था। और अगर कहा जाए।
ठीक है, याद रखना। अगर पूछ दिया जाए कि आ, चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2022 की अगर बात करते हैं, रतन टाटा, अजीम प्रेमजी, विनोद शर्मा या वी प्रवीण राव को, तो इस वर्ष का आपदा प्रबंधन पुरस्कार किसको दिया गया? तो याद रखना विनोद शर्मा को दिया गया। किसको दिया गया है? विनोद शर्मा को। याद रखना सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है। और अगर दो श्रेणियों में दिया जाता है, ठीक है, दो श्रेणियों में, एक श्रेणी अलग अलग प्रकार की श्रेणी है, एक में 50 लाख रुपए और एक में आपके 5 लाख रुपए, तो ये दो श्रेणियां हैं। अगर व्यक्तिगत श्रेणी पूछ दिया जाए तो क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा आपका विनोद शर्मा, लेकिन अगर संस्थान की श्रेणी पूछ दिया जाए तो गुजरात आपदा प्रबंधन प्रणाली को इस वर्ष का यानी कि 2022 का सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। ठीक है, बिल्कुल। किंग गेमिंग जी, बॉय जी, विनोद शर्मा, आप बहुत अच्छा पढ़ाते हैं सर, डेली पढ़ाइए। देखो डेली पॉसिबल नहीं है क्योंकि संजीव सर आपके पढ़ाते हैं। हाँ, अगर आप मेरी क्लास डेली चाहते हो तो आप मुझसे मिल सकते हो डेली 5 बजे। टाइम थोड़ा सा अजीब है क्योंकि मेहनत करने की जिद है। आपको पता है पूरे यूट्यूब पे क्लासेस चलती हैं, करंट अफेयर ये वो फलाना, लेकिन कोई ऐसा नहीं है जो कुछ यूनिक करे, कुछ अलग करे, कुछ हटके करे। पता है पूरा हम लोग वही मतलब अपना घिसा पिटा रोना, पेन कॉपी और डेली पढ़ते रहो, फिर भी सिलेक्शन नहीं हो रहा है। ऐसा क्या किया जाए जो हम लोग अपनी लाइफ में अगर बाई चांस सिलेक्शन ना हो तो कुछ जिंदगी में और अच्छा कर कर जाएं। क्योंकि हमारे जो मम्मी पापा होते हैं इतनी मेहनत से हम लोगों को पढ़ाते हैं और फिर भी अगर बाई चांस सिलेक्शन नहीं होता तो क्या बीतती है उन पर। तो आपको कभी भी उस दिन को ना महसूस करना पड़े, आप भी कुछ ऐसा जिंदगी में कर जाओ जो कभी किसी ने सोचा ना हो। इसीलिए जो मेरी मेहनत है आप लोग जानते हो, सबने आपने देखा होगा कॉपी पेस्ट चलता है, कोई हर कोई इंसान करंट अफेयर पढ़ाता है फिर बाद में क्वेश्चंस करवाएगा ये वो फलाना। स्टैटिक में करंट अफेयर तो नाम की यूट्यूब पे है, करंट अफेयर के, के साथ साथ वो सिर्फ स्टैटिक पढ़ाते हैं आपको। और करंट अफेयर में आपको उलझाए रहते हैं, पहले वीकली कवर करो, फिर मंथली कवर करो, फिर डेली कवर करो, फिर एनुअल कवर करो, फिर ईयर की कवर करो, फिर मैगजीन खरीदो, उसके बाद डे बाय डे की करो। कितना स्टूडेंट पढ़ेगा आप सोचो। एक स्टूडेंट के पास कितना काम होता है, वो अपने सारे सब्जेक्ट को तैयारी भी करता है, उसको टाइम से उठना भी है, उसको अपने घर पे छोटे भाई बहनों की चिंता भी करनी है, जिसकी बहन बैठी है, जिसको शादी करनी है। वो सोचता है कि मेरी जल्दी नौकरी लग जाए तो मैं अपनी बहन की अच्छी से अच्छी शादी कर पाऊंगा, है ना। और एक भाई या बहन ये सोचती है कि अगर मैं कुछ कर गई तो मम्मी पापा का नाम रोशन कर पाऊंगी। होता है ना, एक लड़का रात में जल्दी सो जाता है और फिर भी दोबारा उठता है पढ़ने के लिए, लेकिन सोचता है अगर आज नहीं पढ़ पाया, अगर आज कुछ नहीं कर पाया, या आज शाम को अगर नहीं पढ़ा, अगर नहीं पढ़ूंगा तो सिलेक्शन नहीं होगा, और अगर पढ़ा तो सुबह पापा के साथ काम पे नहीं जा पाऊंगा।
सोचो वो स्टूडेंट क्या करे। आप लोग जैसे कल आप लोगों ने बहुत परेशान भी किया था हमें, बट I don't think कि हमें आप लोगों ने जो कमेंट की थी वो अमेजिंग थी। कल जो आपने सपोर्ट किया है ना वो ऐसा था, जिंदगी में हमने इतना सपोर्ट, हमारे एसएससी एग्जाम में Examपुर पे उपदेश राजपूत, हमारे सम्राट सिंह जी, मतलब ऐसे हजारों स्टूडेंट्स हैं जो अमेजिंग है, भूपेंद्र सिंह आगरा, रिया आर भट्ट, है ना, ऐसे आंचल जाकर जो सारे एसएससी पे, रुचि तिवारी, अमेजिंग स्टूडेंट्स हैं, वो अमेजिंग है। लेकिन हमें खौफ नहीं है कि यूट्यूब पे क्या आ रहा है, हम भी वही करें, व्यूज लाएं। नहीं, आप लोग रेलवे की तैयारी कर रहे होगे ना, एनटीपीसी की, एनटीपीसी आपको एक बात पता है, आपके पक्ष में तो बहुत कम है, सबको एक ही चीज है, व्यूज। व्यूज बढ़े, दुनियादारी ऐसी तैसी में जाए। व्यूज से मतलब है उनको, कोई बढ़िया सी खबर निकाली ता, ताजो तरोजा और बच्चों को सहारा देके आ गए यूट्यूब पे। गलत है कि नहीं है? आप, आप लोग इसमें पिस रहे हो, लेकिन आप में से भी कुछ इंपॉर्टेंट ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो दिमाग लगाते हैं कि सही क्या है गलत क्या है। आप लोग तैयारी करो। अगर बाई चांस देश के नेता भ्रष्ट हैं तो आप लोग, आप लोगों को इस देश की जरूरत है। कुछ ऐसा करो, जरूरी नहीं एक आईएएस पीसीएस वाला ही देश को सुधार सके, आप भी सुधार सकते हो, बशर्ते, ठीक है। तो मेरी जो मेहनत है वो इस क्यों है, इसीलिए है उस स्टूडेंट के लिए जो रात में बैठता है, ये सोचता है अगर अभी सो गया तो सिलेक्शन नहीं हो पाएगा, नहीं पढ़ूंगा, और फिर सोचता है अगर मैं पढ़ा तो सुबह पापा के साथ काम पे नहीं जा पाऊंगा खेतों में, तो खाऊंगा क्या। आप, आप बताओ सॉल्यूशन क्या है? है कोई आपके पास जवाब? बस इसी बात को सोच के आपको भी मेरे, मेरे, हमसे मिलने आना, शायद ही कोई ऐसा आपको मिलेगा। मेरा कंटेंट, मेरी प्रेजेंटेशन, मेरी पीडीएफ, सारा काम विथ टाइपिंग के सारा हम अकेले करते हैं, कोई काम नहीं। और इसी बात को सोचते हुए 2019 में हमने अपनी पहली जॉब छोड़ी थी एयरफोर्स की, ज्वाइनिंग भी रखी मेरे पास, ग्रीन लेटर भी रखा है, सब कुछ छोड़ दिया था कि कुछ जज्बा है अंदर, कुछ वो करने का जो अभी तक हुआ नहीं है और होगा, चाहे कुछ भी हो जाए, कोई सपोर्ट करे या ना करे, चलेंगे अपने बनाए हुए अपने रास्तों पर चलेंगे, एक दिन जरूर चलेंगे। चलिए ज्यादा हो गया यार, क्वेश्चन क्या था भूल गए। चलिए हाँ नेताजी, हाँ नेताजी देखो पुरस्कार मिल गया आपदा प्रबंधन। इसी के बाद एक और क्वेश्चन आता है, फॉर्मर प्रधानमंत्री Shinzo Abe honoured with Netaji award 2022। और भैया यही शिंजो आबे हैं जिनको 2021 में एक अवार्ड मिला, और वो अवार्ड कौन सा है पता होगा, पद्म विभूषण। प्रथम प्रथम कोई अदर देश के प्रधानमंत्री बने हैं पद्म विभूषण प्राप्त करने वाले 2021 में, याद रखना। और इन्हीं को, ये रहा क्वेश्चन, शिंजो आबे को पद्म विभूषण मिला था ना, हर चीज न्यूज आपके सामने है। नेक्स्ट है, हाँ, और यही मोटिवेशन के साथ जो मेरी क्लासेस होती हैं ये सुबह एसएससी एग्जाम सुबह Examपुर पर उस स्टूडेंट के लिए जो परेशान होता है, सुबह 5 बजे ही हमें क्लास लानी, लानी पड़ी ताकि हर स्टूडेंट पढ़ सके, जो होगा देखा जाएगा। आप में से बहुत से यकीन नहीं करोगे, जब आपके एग्जाम्स होते हैं तब हजारों स्टूडेंट के मैसेज आते हैं कि सर मैं पेपर देने नहीं जा पाऊंगी या जा पाऊंगा क्योंकि मेरे घर में कोई है नहीं। आप यकीन नहीं करोगे, हम अपनी क्लास को रिकॉर्ड करके उस व्यक्ति को एग्जाम दिलाने गए हैं पता नहीं कितनी बार। असम, मेघालय कभी हम घूमने नहीं गए, लेकिन एग्जाम दिलवाने गए हैं आप लोगों का। किसी के मम्मी पापा घर पे नहीं है, है ना, किसी का बड़ा भाई नहीं है जो उनको ले जाए, तो हम ही ने सब कुछ किया है। लेकिन बताने से कोई फायदा नहीं है, ठीक है। बस एक बात बताई हमने आपको कि हम इतना आप लोगों ने के लिए करने के लिए तैयार हैं, बस बढ़ो तो आगे, देखते हैं, मिलके करेंगे, अकेले नहीं करेंगे, मिलके करेंगे, कुछ अलग करेंगे। हाल में किस राज्य ने बासठ दशमलव सड़सठ करोड़ रुपए की लागत से अपने पहले प्लास्टिक पार्क बनाने की घोषणा की है? अब सेशन में ध्यान दे लो, बातों पे नहीं, कर्नाटक, बातें तो जिंदगी भर की हैं, पढ़ाई नहीं बार बार आ पाएगी। कर्नाटक बासठ दशमलव सड़सठ करोड़ की लागत से क्या कर दिया अपने पहले, यानी कि कर्नाटक का पहला है तो सर भारत का पहला कहां बना था? तो ये इंपॉर्टेंट है, याद रखना। भारत में टोटल कितने बन चुके हैं? तो याद रखना भारत के अंदर टोटल जो बने हैं वो अब तक छह बन गए हैं, और छठवां कहां बना है? तो याद रखना ये हमारे कर्नाटक में बना। तो सर पहला कहां बना था? तो याद रखना आपके मध्य प्रदेश में। सर दूसरा कहां बना था? ये भी मध्य प्रदेश में। याद रखना मध्य प्रदेश, बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, राजस्थान, इन राज्यों में बन चुके हैं। छठवां राज्य जो आता है वो हमारा कर्नाटक आता है। कंप्लीट। और ये रहा आपका The central government has recently approved the setting up of a plastic park of Karnataka. और एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, दुनिया का सबसे बड़ा कूड़े कबाड़े से बना हुआ महात्मा गांधी जी का चरखा कहां बनाया गया? गौतम बुद्ध नगर नोएडा के अंदर। शुभारंभ निर्मला सीतारमण ने किया। और भारत के अंदर पहली प्लास्टिक सड़क का शुभारंभ कहां किया गया? तो याद रखना है आपको त्रिपुरा के अंदर। नेक्स्ट है प्लास्टिक पार्क इन इंडिया, तो याद रखना महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश हो गया, झारखंड हो गया, असम हो गया, ओडिशा हो गया। अच्छा हमने दो राज्य गलत पढ़ा दिए, कोई बात नहीं, एक आपका कर्नाटक। तो दो तीन चार पांच छह प्लास्टिक पार्क अब तक आपके लिए बन चुके हैं। डन। चलिए नेक्स्ट आपका, हाल में किस केंद्र शासित प्रदेश ने सड़कों का सौंदर्यीकरण करने के लिए स्ट्रीट स्क्रैपिंग प्रोजेक्ट का शुभारंभ किया? तो याद रखना स्ट्रीट स्क्रैपिंग प्रोजेक्ट का शुभारंभ अभी हाल में ये हमारे दिल्ली के द्वारा किया गया। इसके तहत तो याद रखना जितने भी सड़कें होंगी इनका सौंदर्यीकरण किया जाएगा। आपने देखा होगा जब हमारी लोगों की शादी होती है ना, शादियों में क्या होता है कि मेकअप वाला काम होता है, तो इसी प्रकार से सड़कों का मेकअप किया जाएगा, ठीक है। और याद रखना आ, शायद हमने आपको ये बात बता चुके हैं, बट मेरी शादी में, हम अपनी शादी में एक काम तो जरूर करेंगे। जब मेरी शादी होगी ना, बरमाला होती है ना, आओ तुम हमारे डालो हम तुम्हारे डाले, प्यार का इजहार है ना, स्टेज पे होता है सबके सामने। तो जो जयमाला होती है ना भाई साहब, हम अपनी शादी में क्या करेंगे कि वो आपने देखा होगा जो वॉशिंग होती है, वॉशिंग हाथ धोने वाली होती है ना, आपने देखी होगी। तो उस वॉशिंग में क्या है कि हम अपनी शादी का जो मंडप होगा ना, जहां पे जयमाला होगी, उसी के बगल में रखवा देंगे।
ठीक है, जब लड़की स्टेज पे आएगी आपने देखा भाई साहब गजब का मेकअप होता है, लड़की चाहे जैसी हो लेकिन हम ऐसी लगती है आपको, मतलब इसके आगे कोई नहीं। हम पहले मुंह धुलवाएंगे उसके बाद जयमाला पड़ेगी, अन्यथा कुछ नहीं हो पाएगा, बिना जयमाले का कोई काम नहीं है। चलिए भैया नेक्स्ट है ऑपरेशन सजग का असर। एक और ऑपरेशन लिखो, ऑपरेशन सजग, इसको भी दिल्ली पुलिस के द्वारा लॉन्च किया गया है, ऑपरेशन सजग। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हुआ? अच्छा हाँ, इसका एक बार स्क्रीनशॉट ले लो, एक बार स्क्रीनशॉट ले लो, पता नहीं Examपुर पे दोबारा हम कब आ पाएंगे पढ़ाने, एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लो सभी लोग मिलके, ताकि यूनियन टेरिटरी ये खुद के द्वारा मेरे द्वारा बनाई गई है, शायद ये आपको इमेज कहीं नहीं मिलेगी, लेकिन आप इसका एक बार स्क्रीनशॉट ले लो, सारे एक बार में आपको याद हो जाएंगे, ठीक है, फटाफट से। एक जम्मू कश्मीर, लद्दाख, छत्तीसगढ़, दिल्ली, अंडमान निकोबार, लक्षद्वीप, पुदुचेरी और आपका जो भी है मसाला, वो एक बार स्क्रीनशॉट ले लो। होप सो इतना टाइम काफी था स्क्रीनशॉट लेने के लिए। चलते हैं आगे। सर तो शादी टूट टूट जाएगी भाई साहब, शादी टूटेगी नहीं, हम खुद ही तोड़ देंगे, क्योंकि गोरे गोरे मुखड़े के पीछे काला काला चश्मा नहीं है, काला काला चेहरा ही होगा, तो वैसे शादी तो वैसे भी तोड़नी पड़ेगी यार, है ना, वो तो आर्टिफिशियल चेहरा होगा। नेक्स्ट है, हाल में किस राज्य ने अपने 85 वर्षगांठ पर इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंस अथॉरिटी की स्थापना कर रहा है? हाल में किस राज्य ने अपने 85वीं वर्षगांठ पर इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंसिंग अथॉरिटी की स्थापना कर रहा है? तो रट्टा मार लो भैया, कौन कर रहा है? अरुणाचल प्रदेश कर रहा है, अलग से कर रहा है। तो क्वेश्चन का आंसर आपको याद रखना है, अरुणाचल प्रदेश स्टेटहुड डे 2021, ये पुराना था लेकिन नया अभी हाल ही में इसने अब स्थापना अपनी की है। हाल में हमारे मोदी जी ने रामानुजाचार्य की दो सौ सोलह फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण कहां पे किया है? हैदराबाद, यानी कि तेलंगाना की राजधानी, tree city of the world 2021 किसको घोषित किया गया था? इसी हैदराबाद को। तो हैदराबाद में हमारे मोदी जी क्या कर रहे हैं? 216 फुट ऊंची, ये भारत की सबसे ऊंची हो जाएगी, वैसे विश्व में दूसरे नंबर पे है, ठीक है। तो संत रमाना रमा रामानुजाचार्य की दो सौ सोलह फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण कर रहा कर रहे हैं। और इसी उपलक्ष्य में आपको पता होगा, आज हम लाए नहीं हैं, आज हम लाए नहीं है, ठीक है, बट कोई बात नहीं, इन्हीं रामानुज के लिए भारत में मैथमेटिक्स के लिए अवार्ड भी दिए जाते हैं। तो हमने अवार्ड आपको करवा चुके हैं, खैर पहले, दोबारा खैर करवाने कोई मतलब नहीं है। इमेज हम लाए नहीं, नहीं तो आपको हम कवर करा देते यार, सॉरी फॉर this. और इसी तेलंगाना ने एक कार्यक्रम शुरू किया, इस कार्यक्रम का नाम याद रखना है माना उरु माना बाड़ी, ठीक है, माना उरु माना बाड़ी, जिसमें स्कूलों को क्या किया जाएगा? इनोवेशन किया जाएगा, आगे बढ़ाया जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 26, हाल में किसे पीएमएलए निर्यात प्राधिकरण के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? Who has been appointed as the new chairman of PMLA adjudicating authority? ND जैसी कभी नहीं हो सकता, वो तो सीईओ है भैया उसके, किसके? हमें हमारे अमेज़न के। राजेश बंसल, विनोदानंद झा, सुबोध कुमार जायसवाल। तो याद रखना अभी हाल में विनोदानंद झा को क्या किया गया है? पीएमएलए ये एक प्राधिकरण है और यह एक प्रकार का एक्ट है। पॉलिटी वाले ध्यान देना, जो यूपी में तैयारी कर रहे हैं उन लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है। ये एक्ट है 2008 का, ठीक है, 2008 का एक्ट है, इसका सर 2002 का है, सॉरी फॉर 2002 का एक्ट है, ठीक है, 2002 का ये एक्ट है, इसको याद रखना ये किस लिए है, एक बार समझ लो बात को। तो धन शोधन निवारण अधिनियम 2002, इसका फुल फॉर्म है पीएमएलए का, prevention of money laundering act. Money laundering होती है ना, उसके खिलाफ में धन शोधन निवारण अधिनियम 2002 भारत की संसद का एक अधिनियम है। और याद रखना हमारी भारत की संसद ने एक ऐप और लॉन्च किया है जो कल पढ़ाएंगे, ठीक है। संसद का एक अधिनियम है जो धन शोधन को रोकने और धन शोधन से प्राप्त संपत्ति को जब्त करने के लिए एनडीए सरकार द्वारा अधिनियमित किया गया है, पीएमएलए, ठीक है। और उसके तहत अधिसूचित नियम 1 जुलाई 2005 से लागू भारत के अंदर हुए थे। नेक्स्ट है, बैठा हुआ मूर्ति हो गया सर जी, क्यों हो गए, मतलब मेरे भाई क्या कहना चाह रहे हो। हाल में किसने नौवीं राष्ट्रीय महिला आइस हॉकी चैंपियनशिप 2022 का खिताब जीता है? Who has recently won the title on ninth national women ice hockey championship? तो याद रखो क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा लद्दाख। क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा लद्दाख। सबसे पहले समझना, क्वेश्चन नंबर सबसे पहले अगर 8 डालोगे, जो नाइन्थ आठवीं हुई थी वर्ष 2021 में, इसका शुभारंभ सर कहां हुआ था? तो लद्दाख में। इसका शुभारंभ याद रखना लद्दाख में हुआ था। लेकिन इसमें विनर कौन रहा था सर? तो याद रखना आईटीबीपी, याद रखना आईटीबीपी जो है वो इसमें विनर रही थी। लेकिन अगर आपसे पूछ दिया जाए कि सर नौवीं कहां पे हुई थी, इसका आयोजन हुआ था हिमाचल प्रदेश के अंदर। सर विनर कौन रहा है? तो याद रखना अब की बार विनर रहा है लद्दाख, लद्दाख विनर रहा है। और इसी के साथ सर जी एक और महत्वपूर्ण चीज, इसमें हारा कौन है सर जी, रनर कौन है? तो याद रखना रनर कौन है यार, हाँ चंडीगढ़। चंडीगढ़ क्या है इसमें, याद रखना छत्तीसगढ़ मत कर देना, चंडीगढ़ इसमें विनर रहा है, आ, हारा हुआ है। लेकिन हुआ कहां पे था, एक स्टैटिक का क्वेश्चन लिख लेना, Spiti valley, S P I S P I T I V A double L E Y, Spiti valley कहां पर है? हिमाचल प्रदेश में है। तो क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा लद्दाख, लद्दाख के द्वारा इसको जीता गया है। डन हो गया, वेरी नाइस। अच्छा जी, ये रही आपकी सोलह, अरे हटाओ यार, हो गया। नेक्स्ट, हाल में भारत ने किस देश के साथ मौजूदा सहयोग कार्यक्रम को 3 और वर्षों के लिए बढ़ा दिया? तो याद रखना नेपाल, भूटान, श्रीलंका, बांग्लादेश। बांग्लादेश के साथ जितने भी हमारे तुम्हारे प्यार मोहब्बत के संबंध थे उनको 3 महीने के लिए बढ़ा दिया गया। ब्रेकअप करेंगे बाद में। नेक्स्ट है अगला क्वेश्चन आपका, क्वेश्चन नंबर उनतीस, निम्न में से किस देश में चौथा एशिया मंत्री परिषद सम्मेलन आयोजित किया जा रहा है? In which of the following country the fourth Asian ministerial conference has been held? तो याद रखना मलेशिया, यानी कि मलेशिया लुम्पुर में, मलेशिया याद रखना, मलेशिया के अंदर इसका शुभारंभ हो रहा है और इसके अंदर भारत के भूपेंद्र यादव क्या कर रहे हैं, अपनी तरफ से भारत का प्रतिनिधित्व करेंगे। कितना प्रतिनिधित्व करेंगे? और इसमें याद रखना भारत के चौदह, चौदह उनको चुना गया, चौदह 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 टाइगर रिजर्व को चुना गया है और उनके राज्य भी उसी दिन कवर कराए थे, कौन कौन से हैं। नेक्स्ट है आपका, ये रहे आपके मानस, काजीरंगा, औरंग, सतपुड़ा, पेंच, कान्हा, पन्ना, वाल्मीकि, दुधवा, पराम्बिकुलम, मधुमलाई, बांदीपुर, सुबर, सुबरबंस, इन सभी नेशनल पार्क और टाइगर रिजर्व के याद रखना और इन सबके स्टेट याद रखना ये कहां पर हैं, ठीक है। और ये अगर चाहिए तो कल की क्लास में हमने आपको टाइगर रिजर्व सारा निपटाया था विथ स्टैटिक के, तो कल वाली क्लास देख लेना जो हुई थी। नंबर 30 है, हाल में 1970 के एशियाई खेलों के कांस्य पदक विजेता सुभा, सुभाष भौमिक का हाल ही में निधन हो गया। यह किससे संबंधित थे? इन्होंने एशियाई खेलों में 1970 में कांस्य पदक जीता था और अभी हाल में ये इनका निधन हो गया। तो याद रखना ये संबंधित किससे थे, तो ये आपके, इसमें तो यार लिखा भी नहीं, हम भी भूल गए हैं किससे संबंधित थे ये, लिखा तो है यार फुटबॉल, याद रखना मेरा भी काम हो गया फुटबॉल, ये फुटबॉल से संबंधित थे और अभी हाल में इनका निधन हो गया। सच में याद नहीं था हमें। क्वेश्चन का आंसर याद रखना फुटबॉल से संबंधित थे, अभी हाल में इनका निधन हो गया है। नेक्स्ट, फिर से प्रमोशन मेरा है यार ये, याद रखना सभी परीक्षाओं के लिए सुबह डेली 5 बजे क्लास होती है मेरी, सुबह 5 बजे Current Affairs की, अमेजिंग, सबसे अलग, सबसे अनोखी और सबसे बेस्ट। चलिए बहुत हुआ। हाल में मोदी ने, मोदी जी ने किस संस्थान द्वारा विकसित ब्लॉकचेन तकनीक से बच्चों को डिजिटल प्रमाण पत्र प्रदान किए? आईआईटी दिल्ली, मद्रास, कानपुर या हैदराबाद? तो याद रखना ब्लॉकचेन का निर्माण आईआईटी कानपुर के द्वारा किया गया था। हमारे नरेंद्र मोदी के द्वारा टोटल याद रखना 29 बच्चों को, जिसमें से पंद्रह मे-, 15 मेल थे और इसमें 14 फीमेल थे, इनको नरेंद्र मोदी ने पहली बार क्या किया है, डिजिटल, डिजिटल प्रमाण पत्र दिए हैं, लाइक अवार्ड दिए हैं। सर आप बहुत अच्छा, अरे यार इसी के साथ में याद रखना एक और चीज, वो क्या थी, ब्लॉक, दो चीजें याद रखना, ब्लॉक चेन पर आधारित, ध्यान रखना दोनों चीजें, ब्लॉक चेन पर आधारित एजुकेशन डॉक्यूमेंट पारित करने वाला भारत का पहला राज्य तमिलनाडु, और ब्लॉक चेन पर आधारित साइबर सिक्योरिटी प्रदान करने वाला भारत का पहला राज्य बन जाएगा महाराष्ट्र। तो दो चिपक गए, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, ये हमारे मोदी जी हो गए और अगला हमारा अवार्ड हो गया। हाँ, मोदी जी ने जो 29 लोगों को अवार्ड दिए हैं, एक बार स्क्रीनशॉट ले लो, कितनी श्रेणियों में दिए गए, तो भाई साहब 6 श्रेणियों में दिए गए। ये 6 श्रेणियां कौन कौन सी हैं? खेलों में 8, वीरता में 3, शैक्षिक में 1, नवाचार में 7, कला संस्कृत में 6, सामाजिक सेवा में 4, 1 2 3 4 5 6।
छह श्रेणियों में उनतीस लोगों में से पंद्रह फीमेल, पंद्रह मेल, चौदह फीमेल को मोदी जी ने आईआईटी कानपुर के द्वारा विकसित ब्लॉकचेन पर डिजिटल प्रमाण पत्र अवार्ड दिए। खत्म क्वेश्चन, तो छह के छह कंप्लीट, पंद्रह लड़के और चौदह लड़कियाँ, एक बार में पूरा question cover. Next sir ji, Tamil Nadu cyber security policy 2020 और हमारे महाराष्ट्र ने क्या किया था, ब्लॉकचेन पर आधारित, आ, उल्टा बता दिया क्या, उल्टा बता दिया यार। तमिलनाडु ने साइबर सिक्योरिटी पर पारित किया है और महाराष्ट्र ने किया है एजुकेशन डॉक्यूमेंट पारित, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, हाल में सरस्वती नदी का कायाकल्प करने के लिए हिमाचल प्रदेश ने किस राज्य के साथ हस्ताक्षर किए हैं? हरियाणा के साथ। और कायाकल्प का मतलब है बांदी ब्रिज, ये इनोवेशन का दूसरे दिन का क्वेश्चन था। बांदी ब्रिज बनाया जाएगा कहां पर? बांदी डैम, बद्री डैम कहां पर? हरियाणा के अंदर। आ, हाँ हरियाणा के अंदर। इसी के साथ में नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आएगा, यहां पे होगा ये आदि बद्री, यहां पर ये डैम का निर्माण होगा जहां पर आपकी रिवर है सरस्वती। अगला, किस देश में आयोजित 20वें अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह में फिल्म कुंज गर्ल फ्रॉम इंडिया ने सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार जीता? तो याद रखना बांग्लादेश में, बांग्लादेश के अंदर 20वें अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह फिल्म समारोह में अभी हाल में कुंगलम जो फ्रॉम इंडिया नाम एक, एक मूवी है, इसको क्या दिया गया है? तो याद रखना सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार दिया गया है, ठीक है, डन। और इस फिल्म को निर्देशित किसने किया था? पी एस विनोद राज के द्वारा। नेक्स्ट है, इसी में एक इनोवेशन क्वेश्चन लिख लेना कॉपी में। अभी हाल में दो मूवी को, इंडियन मूवी की, इंडियन मूवी जो एक है आपकी जय भीम और एक है मराकर, ठीक है। अरे बिक मराकर अरे बिकदा लिंते सिंगम को ऑस्कर 2022 के लिए आधिकारिक तौर पर शॉर्टलिस्ट किया गया है। जय भीम, मदर इंडिया, सलाम बॉम्बे और लगान के बाद ऑस्कर के लिए नामांकित होने वाली चौथी भारतीय फिल्म बन चुकी है 2022 की। याद रखना ये 2022 में इनको ऑस्कर के लिए नामांकित किया गया है। इन मूवी के नाम आप लोग याद रखना। चौथी बनी है जय भीम और ये टोटल चार मूवी होगी 2020 के लिए भारतीय। कौन सा देश नाटो अभ्यास नेपच्यून स्ट्राइक 2022 सहित स्वयं की नौसैनिक क्षमताओं का क्या करेगा, प्रदर्शन करेगा? और सबसे अच्छी बात पता क्या है, एक मिनट रुकना, आप में से कोई स्टूडेंट हैं वो थोड़े परेशान हैं, उनकी क्या दिक्कत है एक बार देखनी पड़ेगी। राव को जो मूर्ति बन रहा है हैदराबाद में वर्ल्ड, वह वर्ल्ड का दूसरा सबसे बड़ा बैठा हुआ है होगा और द ग्रेट स्टूडेंट बुद्ध का पहला होगा। तो अमन सिंह जी, इतने गुस्से में ये मैसेज लिखने की क्या बात है, इतने गुस्से में ये मैसेज लिखने की क्या बात है? जो हमने बताया वही तो आप भी बता रहे हो।
ठीक है, अभ्यास नेपच्यून स्ट्राइक, इसको याद रखना मेडिटेरियन सी यानी कि भूमध्य सागर में आयोजित किया गया। और कल हमने आपको भूमध्य सागर के साथ साथ सारी संधियां कवर कराई थी, अगर आपने देखी होंगी। आप लोगों को ने शायद सारी संधियां नहीं की हैं, इससे पहले वाली जो क्लास थी उनमें जो एसएससी में हुई थी उसमें हमने सारी संधियां आपको कवर कराई थी। ठीक है, तो याद रखना नेपच्यून स्ट्राइक, इसमें दो क्वेश्चन निकलते हैं। हुआ भूमध्य सागर में है, नाटो कहां पे हुआ है? नाटो में। लेकिन याद रखना इसी के पास, याद रखना चाइना, रसिया, फ्रांस या ऑस्ट्रिया। क्वेश्चन का आंसर जो होगा वो रसिया हो जाएगा, जो खुद की सेनाओं का प्रदर्शन करेगा नेवी की। लेकिन नेपच्यून स्ट्राइक 2000 जो बाईसवां बाईसवीं है, याद रखना इसका इसका प्रतिनिधित्व कौन करेगा? तो यूएसए के द्वारा। यहाँ पे दो क्वेश्चन निकलते हैं अलग से, याद रखना यहाँ पे दो क्वेश्चन निकलते हैं अलग से। और अगर आप लोग इस क्वेश्चन को मेरे साथ प्रॉपर तरीके से इमेज के साथ समझना चाहते हो तो कल हमने आपको एक विवाद पढ़ाया था इंटरनेशनल, कौन सा? यूक्रेन, रसिया और यूएसए का। कल कल वाली क्लास में पढ़ा चुके हैं, तो चौथा या पांचवा क्वेश्चन था, देखना जाके। इसी के साथ exercise in Neptune Strike 2022 conduct by NATO member countries, US will organise NATO naval exercise, maritime exercise in the Mediterranean Sea, Russia will demonstrated its own naval capabilities. Next है नाटो के बारे में, फॉर्मेशन 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को, टाइप मिलिट्री अलायंस है, मेंबर टोटल याद रखना 30 है, हेडक्वार्टर कहां पे है? ब्रुसेल्स बेल्जियम में, और सेक्रेटरी जनरल का नाम क्या है? जेनस स्टॉल स्टोल्टनबर्ग। नेक्स्ट 35, हाल में विश्व बैंक ने किस राज्य को सामाजिक सुरक्षा सेवाओं के लिए 1000 करोड़ रुपए का ऋण प्रदान किया है? तो पश्चिम बंगाल को सोशल सर्विसेज के लिए अभी हाल में वर्ल्ड बैंक के द्वारा क्या दिया गया है? 1000 करोड़ का ऋण। और हमने आपको 2020, 21, 22 के सारे ऋण जो सिर्फ इंपॉर्टेंट है सारे कवर कराए थे। डन हो गया ना? ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है अगला, ये रहा आपका वर्ल्ड बैंक, कितना? 1000 crore loan for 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 किसके लिए? सोशल सर्विसेज के लिए। हाल में किस देश ने राष्ट्रपति आर्मेन सरकिसियन ने कट्टरपंथी प्रतिक्रियाओं के चलते अपना इस्तीफा दे दिया? ये भी निकल लिए, तो याद निकल लिए मतलब इस्तीफा दिया है, वैसे नहीं चले गए। तो याद रखना आर्मेनिया में, आर्मेनिया के राष्ट्रपति थे और अभी हाल में इन्होंने अपना इस्तीफा दे दिया है। आर्मेनिया प्रेसिडेंट, ठीक है, क्या इनकी इमेज दिखाई तो चले गए हैं, छोड़ो खैर। हाँ, रिपब्लिक ऑफ आर्मेनिया, कैपिटल का नाम है येरेवन। नए प्रेसिडेंट बनेंगे तब आपको बता दिया जाएगा। प्राइम मिनिस्टर का नाम क्या है? निकोल पाशिनियन। और भारत के राजदूत कौन है, कहां पर? आर्मेनिया में। तो क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा किशन दान देवाल। नाम याद रखना, किशन दान देवल क्या बने हैं? इंडियन एम्बेसडर, यानी कि भारत के राजदूत हैं आर्मेनिया के अंदर। नेक्स्ट, हाल में भारत ने एशियाई खेलों की स्वैक्स स्पर्धा में बेहतर प्रदर्शन के लिए किसकी नियुक्ति की है? याद रखना अत्यंत महत्वपूर्ण, आपको पता होना चाहिए एशियाई खेल जो आगे होने वाले हैं वो कहां पर होंगे?
उनमें भारत के सेफ डी मिशन के लिए किसको नियुक्त किया गया और एशियाई खेलों के साथ में जो हमारे कॉमनवेल्थ होने वाले हैं उसमें सेफ डी मिशन के लिए किसको नियुक्त किया गया है। है ना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन? तो याद रखना क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा क्रिस वॉकर को। इन्होंने बहुत सारे कांस्य, गोल्ड वगैरह वगैरह पदक जीते हैं इसी एशियन गेम्स में और ये रहने वाले हैं इंग्लैंड के। कहां के? इंग्लैंड के। परंतु भारत की तरफ से इनको अभी हाल में स्वैक्स स्पर्धा में बेहतर प्रदर्शन करने के लिए नियुक्त किया गया है। इतनी बात समझ में आई। इसी के साथ आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग जो याद रखनी है, इनका चेहरा पहले देख लो, और सबसे महत्वपूर्ण जो चीज आपको याद रखनी है वो ये है, दो मिशन के तहत कौन कौन से सर जी? सबसे पहले याद रखना है एशियन गेम्स 2022 में होंगे, ये होंगे आपके हैंडस्ट में। और अगर बात की जाए 2022 के कॉमनवेल्थ कहां होंगे सर, तो ये होंगे आपके बर्मिंघम में। कहां पर? बर्मिंघम में। समझ गए दोनों चीजें। होस्ट कौन करेगा? इंपॉर्टेंट ये है कि भारत की तरफ से होस्ट कौन करेगा, तो याद रखना राकेश आनंद करेंगे कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 के लिए और भूपेंद्र सिंह बाजवा करेंगे एशियन गेम्स 2022 का। भारत की तरफ से सेफ डी मिशन के लिए इन दोनों को नियुक्त किया गया है। ठीक है, इतनी बात समझ में आई। नेक्स्ट आपका होगा क्वेश्चन नंबर 38, किस कंपनी द्वारा 2022 के मध्य तक दुनिया के सबसे तेज सुपर कंप्यूटर का अनावरण करने की घोषणा की है? Which company has announced to unveil the world fastest super computer by the middle of 2022? तो गूगल, अमेजन, फेसबुक या माइक्रोसॉफ्ट। तो याद रखना क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा फेसबुक, और इसकी ये उप कंपनी किसकी है? मेटा की। तो क्वेश्चन का आंसर आपको याद रखना है मेटा के द्वारा विश्व का सबसे ताकतवर सुपर कंप्यूटर को लॉन्च किया जाएगा 2022 के मिडल में। ठीक है, Meta announce to unveil the world fastest super computer by the middle of 2022। ठीक है सर, मैं वर्दी का आशिक हूं, आप वर्दी के आशिक हो, अच्छी बात है अगर आप वर्दी के आशिक हो, ठीक है, बहुत अच्छी बात है आप वर्दी के आशिक हो, तो आपका पाला सही इंसान से पड़ा है। अगर आप Examपुर में पढ़ते हो या आप लोग पढ़ते हो एसएससी पे, तो अगर आप लोग वर्दी के आशिक हो तो हम भी वर्दी के आशिक, आशिक हैं। मेरी हर चीज में आपको वर्दी की आशिकी दिखेगी। ये मेरा लैपटॉप है पर्सनल, छोटा है थोड़ा, तो पर्सनल लैपटॉप है, हर चीज में मेरी आशिकी आपको वर्दी से मिलेगी। याद रखना, call of duty, world war second, मतलब हर चीज में, और चाहे, अ, अंदर की बात की जाए तो फुल ऑफ डिजाइन है, बिकॉज इंडियन, अ, आर्मी है ना, हर चीज में आपको एक क्लियरिटी मेरी मिलेगी सिर्फ इंडियन आर्मी के साथ में। एक जुनून है जो जब बच्चा पैदा होता है ना तब से उसके अंदर जुनून आ जाता है जो उसके जिंदगी भर चलता है। तो जब भी सुबह उठते हैं ना, जब काम करते हैं, तो जब इसकी इमेज सामने, सामने आती है तो पेन कॉपी अपने आप चलता है। तो एक अमेजिंग है, शौक पालो तो ऐसा पालो जो जिंदगी बदल दे, है ना। इसी के साथ वर्दी के आशिक हो इसलिए हमने बताया आपको। नेक्स्ट है, हाल में निम्न में से किस रा-, किस राज्य को अपनी तरह का पहला वैज्ञानिक पक्षी एटलस मिला है? तो याद रखना ये एटलस आपको केरल का मिला है। किसको? केरल को अपना पहला पक्षी एटलस मिला है। जब हमने ये क्वेश्चन कराया था ना, उसके बाद में अदर्स न्यूज निकली थी और क्वेश्चन हम पता नहीं पहले ही करवा चुके थे। नेक्स्ट है, एन एटलस ऑफ द, ठीक है, बर्ड्स ऑफ केरल किस दिन प्रत्येक वर्ष सीमा सुरक्षा बनाए रखने में समर्थन देने के लिए अंतरराष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस मनाया जाता है? On which day international custom day is observed every year to support, ठीक है, मेंटेनिंग बॉर्डर सिक्योरिटी। 24 जनवरी, 25 जनवरी, 26 जनवरी, 27 जनवरी। किस दिन प्रत्येक वर्ष सीमा सुरक्षा बनाए रखने के समर्थन के लिए अंतरराष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो याद रखना 26 जनवरी को हम लोगों ने 73वां रिपब्लिक डे मनाया था, उसी दिन याद रखना कस्टम डे के रूप में भी मनाया जाता है। ठीक है, तो ये रहा आपका इंटरनेशनल डे ऑफ कस्टम, ठीक है, 26 जनवरी। नेक्स्ट सर जी, अरे यार चलिए भैया, हाल में भारत ने किस देश के साथ राजनयिक संबंध स्थापित करने पर स्मारक लोगो जारी कर दिया? तो भारत ने इजराइल के साथ संबंध स्थापित किए थे 1987 में, और अब इसको 87 या 89 में, और अब क्या हुआ है, अब इनको पूरे 30 साल पूरे हो गए हैं और 30 साल पूरे हुए इन्होंने एक लोगो जारी कर दिया। Now in front of you, अच्छा लोगो है, आप देख सकते हो, ये लोगो भारत और इजराइल के प्यार मोहब्बत की निशानी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आपके सामने, हाल में रतन टाटा को किस राज्य का सर्वोच्च नागरिक सम्मान डैश वैभव से सम्मानित किया गया है? Which state highest civilian honor Vaibhav has been awarded to Ratan Tata recently? Assam, Sikkim, Meghalaya या फिर आपके महाराष्ट्र। तो याद रखना क्वेश्चन का आंसर जो होगा, हाल में रतन टाटा को किस राज्य का सर्वोच्च नागरिक सम्मान मिला है? तो ये असम का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार मिला है। किसको? रतन टाटा को, जो याद रखना टाटा समूह के ऑनर इस समय है। डन। अगला असम गवर्नमेंट हो गया, चलिए आगे बढ़िए। किस देश ने अपने ध्वज का कॉपीराइट खरीदकर आधिकारिक राष्ट्रीय ध्वज और प्रमुख आदिवासी प्रतीक बना दिया? 20 मिलियन डॉलर पे किए जेब से, फिर बना है। तो सर जी ये कहां पे बना है? तो क्वेश्चन का आंसर आपको याद रखना है, ऑस्ट्रेलिया ने अपना क्या खरीद लिया? राष्ट्रीय ध्वज खरीद लिया। वो नहीं पांच सितारे वाला, वो नहीं है, ये अलग है जो ट्राइब आदिवासियों से संबंधित है, और अब ये हर जगह फहरा सकते हो, कोई भी आप पे कॉपीराइट नहीं लगेगा। तो इसको खरीद लिया है ऑस्ट्रेलिया की गवर्नमेंट ने, ठीक है। तो ऑस्ट्रेलिया की संसद, अ, सरकार ने ऑस्ट्रेलिया आदिवासी ध्वज का कॉपीराइट खरीदा। The government of Australia purchase the copyright to the Australia aboriginal flag, याद रखना इस फ्लैग को। नेक्स्ट है, हाल में किस राज्य ने अपने लिविंग रूट ब्रिज के लिए विश्व धरोहर पहचान की मांग की अपील की है? तो याद रखना लिविंग रूट ब्रिज के लिए विश्व धरोहर पहचान की मांग इसने नहीं की है, की किसने है ये याद रखना। स्थित कहां पे? स्थित तो मेघालय में है। मेघालय में याद रखना zoological survey of India, zoological survey of India, इनकी पहली महिला अध्यक्ष का नाम है धृति बनर्जी।
नाम क्या है? धृति बनर्जी, जो खुद में एक करंट अफेयर का क्वेश्चन बन गया, ठीक है। धृति बनर्जी का नाम याद रखना, जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की पहली महिला अध्यक्ष। इनके द्वारा लिविंग रूट को की मांग की गई है यूनेस्को से। भैया जोड़ लो जोड़ लो, वही क्वेश्चन है ये, किसमें? यूनेस्को में, ठीक है। Meghalaya living root bridge vying for tag for UNESCO world heritage site. Next, हाल में एयरटेल ने किस राज्य में अपने, अच्छा एक बात बताओ, आप लोग सब पढ़ते होंगे, अगर हम आपसे पूछ दें जो यूनेस्को है, यूनेस्को की भारत के अंदर कितनी अमूर्त साइटें हैं, बस इतना एक क्वेश्चन बता दो मेरा। अमूर्त जो साइट है भारत के अंदर, भारत के अंदर यूनेस्को की अमूर्त साइटों की संख्या कितनी है? वैसे तो आपको पता होगा टोटल साइट जो है वर्ल्ड हेरिटेज, अगर आपसे पूछते हैं वर्ल्ड, वर्ल्ड अगर आपसे हम हेरिटेज पूछ दें तो आपको पता होंगे कितनी है, 40 है, और संभावित कितनी है, 48 है, है ना। लेकिन अगर अमूर्त पूछ दिया जाए तो क्या करोगे? अमूर्त देखो, आप में से चाहे Examपुर की बात की जाए या एसएससी एग्जाम में Examपुर की बात की जाए, बहुत गलत बात है। Examपुर पे चलो आपने नहीं पढ़ा होगा, लेकिन एसएससी पे नहीं पढ़ा, ये बहुत गलत बात है, बहुत गलत बात है। अगर आपको ये क्वेश्चन नहीं आता, सारे के सारे आंसर गलत हैं, कोई सिंगल ऐसा नहीं जिसका आंसर सही हो, ठीक है, सिर्फ एक स्टूडेंट को छोड़ के, और वो अपने आप में खुश हो जाए क्योंकि नाम पहचान नहीं पाएंगे, क्योंकि बहुत जल्दी जल्दी कमेंट आ रही है आपकी, ठीक है। हाँ, और एक बार सेशन को लाइक भी कर दो यार, वैसे हमें दिख नहीं रहे लाइक कितने हैं, लाइक और शेयर करना चाहो थोड़ा सा कर दो, थोड़े से प्यार की जरूरत है। तो क्वेश्चन का आंसर याद रखना, 4 हैं सिर्फ भारत के अंदर। पहले 2008 में जोड़ी गई थी, 7 में। क्या यार, अभी तो पढ़ाया था कुछ दिन पहले एसएससी पे, इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन छोड़ रहे हो, हाउ दिस पॉसिबल। याद रखना जो चौथी बनी है ये बनी है 2022 के अंदर, 2022, 2021 में, सॉरी 2021 बनी है। नाम क्या है? दुर्गा पूजा। क्या कर रहे हो यार आप लोग? याद रखना जो दुर्गा पूजा है इसको चौथी अमूर्त साइट के रूप में वो किया गया है, नोट किया गया है, जो पश्चिम बंगाल से संबंधित है। ध्यान से पढ़ो, समझ गए। एयरटेल ये कहां घुस गया आगे? अच्छा हाँ, इसको ही घुसना था। हाल में एयरटेल ने किस राज्य में अपने पहले 21 मेगावाट सौर ऊर्जा संयंत्र शुरू करने की घोषणा की है? महाराष्ट्र में एयरटेल क्या करेगा? अपना पहला 21 मेगावाट का ऊर्जा संयंत्र लगाने की घोषणा किसने की है? एयरटेल के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, हाल में देश का पहला ग्राफीन अनुसंधान केंद्र कहां खोला गया? तो याद रखना केरल के अंदर भारत का पहला। ये कार्बन का कार, का, जो कार्बन होता है उसका उपसर्ग के, के रूप में जान सकते हो। तो ग्राफीन अनुसंधान एवं विकास उस्मयन केंद्र का शुभारंभ किया जा रहा है, जो भारत का पहला होगा, देश का पहला, कहां पर? केरल के अंदर, ठीक है। 86 करोड़ रुपए की मात्रा की उससे इसका, इसका शुभारंभ किया जा रहा है। हाल में ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल द्वारा जारी भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक में भारत किस स्थान पर है? भारत 85 नंबर पे है, टॉप पर डेनमार्क।
टॉप पर डेनमार्क, न्यूजीलैंड, फिनलैंड, ये तीन आपके फिनलैंड है, शायद तीन देश हैं, फिनलैंड शायद डेनमार्क तो है ही, न्यूजीलैंड भी एक और है कोई, ठीक है। चौदह नहीं होगा, चार है अमूर्त, इमेज दिखाई थी उस दिन हमने आपको, चौदह है लिस्ट है मेरे पास। अरे यार उसमें भी एक अलग लिस्ट है, चार अमूर्त, मतलब जिनको मनाया तो जाता है लेकिन कभी देखा नहीं गया, चौदह हैं बट चार अमूर्त हैं। समझ रहे बात की बात को। अभी जम्मू कश्मीर को भी ऐड किया गया था एक संस्कृति, वो संस्कृति है, समझो बात को, है ना। कोई बात नहीं, कंफ्यूजन है, कोई बात नहीं, नेक्स्ट क्लास में क्लियर कर देंगे। डन। ट्रांसपेरेंसी की बात की जाए, ये सिर्फ दो चीजें लॉन्च करती है, रिलीज करती है, क्या क्या, ग्लोबल करप्शन रिपोर्ट भी जारी कर दी और इंडेक्स भी जारी कर दी, और ये कुछ भी जारी नहीं करती, याद रखना। और सबसे महत्वपूर्ण याद रखना, वर्ल्ड आपका इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड ये क्या क्या जारी करता है, और विश्व आर्थिक सूचकांक यानी कि वो डब्ल्यू ई एफ, ये याद रखना ये कौन कौन सी रिपोर्ट जारी करती है, जो हमने लिस्ट आपको पहले से दे चुके हैं। अगर क्लास में रेगुलर रहते हो तो आपको मिली होगी। फॉर्मेशन उन्नीस सौ तिरानवे, पीटर फ्रेगन यहाँ के की पीपल है। चेयरमैन का नाम क्या है याद रखना, डेरिया फेरेनियो रेबियो। हेडक्वार्टर का नाम है बर्लिन जो जर्मनी में है। नंबर 48, हाल में चीन, ओमान और कौन सा देश, यहाँ पे क्वेश्चन हमने आपको गलत करवा दिया था, ओमान शामिल नहीं है, ये गल्फ ऑफ ओमान में हो तो रहा है, इसमें टोटल देश याद रखना चाइना, ईरान, रसिया भी इसमें शामिल है। और इसमें याद रखना अभ्यास ओमान हाल में चीन, यहां पर रसिया हो जाएगा, और याद रखना ईरान, ये तीन के तीनों देश गल्फ ऑफ ओमान में क्या कर रहे हैं, अभ्यास को कर रहे हैं। और इसी गल्फ ऑफ ओमान की साथ साथ हमने आपको गल्फ ऑफ ओमान को जो फेरिस की खाड़ी है, ठीक है, उसको कौन सा जोड़ रहा है, तो याद रखना हार्मुज की जलसंधि, और उसी के साथ जलसंधियां सारी पढ़ाई थी हमने आपको। नेक्स्ट है, ये रही आपकी zero twenty twenty two naval drill, Gulf of Oman, China, China, Iran, Russia और ईरान, यहां पे देखो सही लिखा है, ठीक है, उस दिन पढ़ा गलत दिया था। किसके द्वारा जारी विश्व आर्थिक आउटलुक में भारत की दर 2022 से में इतनी से घटाकर कितनी कर दी है, 4.4%। तो ये की है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के बारे में। इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड बना था 27 दिसंबर 1945 को। गी, गीता गोपीनाथ इसकी चीफ इकोनॉमिस्ट है, ठीक है, अपने भारतीय हैं, और हेडक्वार्टर का नाम आपको याद रखना है वाशिंगटन डीसी यूएसए। मैनेजिंग डायरेक्टर का नाम है क्रिस्ट, क्रिस्टालिना जॉर्जीवा, और मेंबरशिप याद रखना टोटल 190 देश हैं शामिल, और इसमें एक सौ नवासी यूएन के हैं। तो एक देश ऐसा कौन सा जिसको दिक्कत हो रही है, यह है आपका कोसोवो। कौन है? कोसोवो। डन। नेक्स्ट एजेंसी, इसका स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट से, जिन्होंने अपनी अपनी भारत के अंदर क्या लगाई है, अपना अनुमान लगाया है कि मतलब मेरी मेरे अकॉर्डिंग आपकी इकोनॉमी इतनी आगे जा सकती है। एक बार इसके स्क्रीनशॉट ले लो, इतना टाइम काफी था स्क्रीनशॉट लेने के लिए, I hope आपने स्क्रीनशॉट ले भी लिया होगा। नेक्स्ट, हाल में विमोचित द एंजल्स ऑफ कैलाश नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? Who has authored the recently released book titled the Angels of Kailash? Bimal Jalan, Suvira Prasad, Jairam Ramesh, doctor Beena Budki. तो याद रखना क्वेश्चन का आंसर है सुवीरा प्रसाद के द्वारा, यही है ना, सुवीरा प्रसाद पर इस पुस्तक को लिखा गया द एंजल्स ऑफ कैलाश नामक पुस्तक को, यही है ना, हाँ सही है, सुवीरा प्रसाद के द्वारा इस पुस्तक को लिखा गया द एंजल्स ऑफ कैलाश। इसी के साथ जैसी क्लास आप कवर कर रहे हो ना, इसी के साथ साथ जो बेस्ट से बेस्ट कंटेंट के साथ अगर आप मेरे साथ कवर करना चाहते हो एक दिन एक साल की Current Affairs के बराबर, तो आप मेरे साथ सुबह पांच बजे एसएससी एग्जाम Examपुर पे मिल सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट, किस राज्य ने दिवंगत जनरल रावत के सम्मान में जनरल बिपिन रावत हाल राज्य की जनता को समर्पित कर दिया? तो अरुणाचल प्रदेश ने समर्पित कर दिया। और ठीक है, और इसी के साथ एक और चीज आप लोग को बताना चाहेंगे, जो Examपुर पे जो कल स्टूडेंट्स बहुत ज्यादा मेरे से परेशान हो रहे थे, तो पता है आप लोग परेशान क्यों हो रहे थे? क्योंकि आपकी जो स्पीड है वो जरूर से ज्यादा स्लो है। कल आपकी रीढ़ की हड्डी आपने पकड़ ली, क्या आपको दिक्कत हो रही थी? वो दिक्कत ये है कि आप लोग अच्छा पढ़ते हो, बेस्ट है, लेकिन आपकी स्पीड बहुत कम है, क्योंकि आप लोग पेन कॉपी सब काम करते हो, क्योंकि कंटेंट उसी हिसाब से आपको मिलता है, तो इसलिए आप मुझसे परेशान हो रहे थे। और आज हमने इसी क्लास को, ये क्लास जब एसएससी भी होती है तो चालीस से पैंतालीस मिनट में पूरा वीकली हम निपटा देते हैं, लेकिन आज दो घंटे हो गए इसको। क्यों? क्योंकि आप लोगों की स्लो स्पीड है बहुत ज्यादा, इसलिए मैं करना पड़ रहा है। और आप लोगों को आज क्लास अच्छी भी लग रही है, इसीलिए लग रही है क्योंकि आपके मन का हो रहा है आज, समझ गए? लेकिन ये गलत है, इतना लेट नहीं होना चाहिए। हम खुद कह रहे हैं, जो पढ़ाने वाला है वो खुद कह रहा है, तो आपको सोचना चाहिए कि आपको क्या करना चाहिए। और अरुणाचल प्रदेश ने एक सड़क का नाम बदलकर वोलोंग किबितू रोड कर दिया है, ठीक है। हो सकता है आपकी सिलेक्शन का रुकावट आपकी बहुत स्लो स्पीड हो, ध्यान दो थोड़ा स्टडी पे। हाल में बात नहीं, क्योंकि हम एक टीचर के साथ साथ आप लोगों के लिए छोटे बड़े भाई के समान हैं, ठीक है। एक टीचर बाद में मानना आप, बट सबसे पहले एक छोटा बड़ा भाई मान लेना और गौर करना कि अगला अगर कोई इंसान कुछ कह रहा है तो हो सकता है कुछ ऐसा हो, सोच, थोड़ा सोचा करो, फिर डिसीजन लिया करो, क्योंकि लेना तो आपको ही है। हाल में भारत ने किस देश के साथ स्वास्थ्य क्षेत्र में शोध और अनुसंधान पर समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए टेक्नोलॉजी पे? तो ये समझौता अभी हाल में भारत ने फ्रांस के साथ किया है, ठीक है। India and France sign MOU for research and research corporation health sector. हाल में किसे हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड के नए चेयरमैन के रूप में नियुक्त किया गया है? एचपीसीएल पुष्प कुमार जोशी। और हमने आपको इस क्वेश्चन को भी गलत करवा दिया था। एचपीसीएल एक महारत्न कंपनी है, ठीक है, एचपीसीएल एक महारत्न कंपनी है, और हमने आपको गलत ये बता दिया था कि ये नवरत्न कंपनी है, गलत, ये महारत्न है, ठीक है। नेक्स्ट, ये गलती आप लोगों ने ही पकड़ी है मेरी, वैसे गलती हो, होती नहीं है, आप लोगों की वजह से ही हुई थी, क्योंकि आप लोग क्लास में इतना वो कर देते हो ना तो एक सही सच बताएं यार, नर्वसनेस एकदम फील होने लगता है। हाल में किस राज्य ने किस राज्य ने प्रशासन विकास के हित में तेरह नए जिले बनाने को मंजूरी दे दी? अच्छी बात है, पहले से ग्यारह है, तेरह बन जाएंगे, हो जाएंगे कितने, चौबीस। तो याद रखना ये मंजूरी दी है अभी हाल में आंध्र प्रदेश ने। यह रहा आपका आंध्र प्रदेश, और जो तेरह नए जिले बनेंगे वो आपके सामने हैं, जिनसे हमारा दूर दूर तक का कोई नाता नहीं है। लेकिन आंध्र प्रदेश किसके तहत, तो याद रखना जिला अधिनियम उन्नीस सौ चौहत्तर की धारा तीन पांच के तहत ये नया जिला बनाएगा। ये इंपॉर्टेंट है, एक्ट याद रखना बस। किस देश में आयशा मलिक देश के सर्वोच्च न्यायालय की पहली महिला न्यायाधीश बनी है? तो पाकिस्तान। और हमने आपको इंडिया के साथ साथ सारी पॉलिटी कवर कराई थी हाई कोर्ट के साथ में, कौन कब क्या बना सब कुछ कवर करा चुके हैं हम आपको पहले से, याद रखना सब कवर हो चुका है आपका हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के साथ। हर क्वेश्चन आप लोग को हम करवा चुके हैं कवर पॉलिटी के संबंध में। नेक्स्ट है, और हमने आपको लगभग में सारे राज्यों के हाई कोर्ट के जस्टिस भी लिखवा दिए थे उस दिन, ठीक है। हाँ तेरह, अच्छा तेरह थे पहले और अब तेरह जोड़े जा रहे हैं तो छब्बीस हो गए हैं। सर आपकी सगाई हो गई, अरे यार शुभ शुभ बोलो। हाल में किस, अभी तुमने वो मुंह धुलाने वाली सिंक भी नहीं खरीदी। हाल में किस राज्य सरकार ने प्रौद्योगिकी संचालित कार्यक्रम ग्राम वन शुरू किया है? तो उड़ीसा के द्वारा, सॉरी कर्नाटक, कर्नाटक ने अभी हाल में अपने तेरह जिलों के साथ में, तेरह जिलों के साथ में अभी हाल में क्या किया है, ग्राम वन अभियान का शुभारंभ किया है, ठीक है। ग्राम वन यहाँ पे गलत है, तेरह डिस्ट्रिक्टों के साथ में इन्होंने अपना ग्राम वन अभियान का शुभारंभ किया है। हाल में किसके द्वारा आयोजित अभ्यास पश्चिम लहर पश्चिमी घाट पर आयोजित किया जा रहा है, यानी कि आपके अरबियन सी अरब सागर के अंदर। थोड़ा थक गया हूं। अच्छा, तो Indian army, navy, air force या कोस्ट गार्ड, चारों सेना शामिल है, परंतु प्रतिनिधित्व इंडियन आर्मी के द्वारा किया जाएगा। Next, western naval command conduct joint maritime exercise Paschim Lehar XPL 2022। हाल में इसरो द्वारा किस राज्य में गगनयान मिशन के रॉकेट विकास का परीक्षण किया गया? तो याद रखना ये तमिलनाडु के महेंद्रगिरी में अभी हाल में क्या किया गया है, विकास रॉकेट का परीक्षण किया गया, जो भारत का पहला गगनयान मिशन होगा जहां पर मानव युक्त मिशन है। इसको रसिया, फ्रांस के माध्यम से भारत सेंड करेगा, लॉन्च करेगा। नेक्स्ट, हाल में विमोचित पुस्तक last with equals power caste and politics in in Bihar village किसके द्वारा लिखी गई है? एम आर शरण के द्वारा, ठीक है। इस पुस्तक को अभी हाल में एम आर शरण के द्वारा लिखा गया है। ये रही आपकी पुस्तक, ये रहे हमारे एम आर शरण जी। नेक्स्ट है, निम्न में से किस दिन प्रत्येक वर्ष अंतरराष्ट्रीय प्रलय स्मरण दिवस के रूप में मनाया जा मनाया जाता है? मतलब प्रत्येक वर्ष किस दिन अंतरराष्ट्रीय प्रलय स्मरण, तो याद रखना 27 जनवरी को सेकेंड वर्ल्ड वॉर जो उन्नीस सौ उनतालीस से 1945 के बीच में हुआ था, उसमें जितने भी सैनिक शहीद हुए थे उनको बच्चों के प्रति, उनके जो बच्चे हैं उनका प्रतिनिधित्व, उनको जागरूक करने के लिए प्रत्येक वर्ष अंतरराष्ट्रीय प्रलय स्मरण दिवस के रूप में मनाया जाता है, जो डेट है 27 जनवरी। ठीक है, नेक्स्ट है आपका ये रहा। नेक्स्ट है अग, अगला क्वेश्चन, हाल में जारी ब्रांड फाइनेंस 2022 ग्लोबल 500 की लिस्ट के अनुसार दूसरी सबसे मूल्यवान कंपनी कौन है? तो दूसरी है याद रखना अमेज़न, और पहली का नाम है आपका एप्पल। इसी के हिसाब से सबसे महत्वपूर्ण, एक बार स्क्रीनशॉट हमने आपको कल भी, अच्छा वो तो निकल गया, कोई बात नहीं, कल तो वैसे भी कवर करा ही चुके थे हम आपको। किस राज्य का दक्षिण, क्योंकि सबसे जो बेस्ट कंपनी अपनी भारत की बनी है वो बनी है टाटा ग्रुप, ठीक है, आईबीएम यूएसए को छोड़कर, वो भी याद रखना। किस राज्य का दक्षिण मोबुआंग गांव पूर्वोत्तर राज्य का पहला ओडीएफ प्लस गांव बना है? तो याद रखना तेलंगाना का ये जिला है, ये एक जिला है, जो मोबुआंग एक गांव है जो पूर्वोत्तर राज्य का पहला क्या बन चुका है, पूर्वोत्तर का। तो पूर्वोत्तर तेलंगाना तो है नहीं, ये नहीं होगा। क्वेश्चन का आंसर क्या होना चाहिए? तो याद रखना मिजोरम। क्वेश्चन का आंसर मिजोरम से ही होगा। मिजोरम में ये है मोबुआंग, वहां पर पूर्वोत्तर राज्य मिजोरम हो गया, वहां पर याद रखना ओडीएफ प्लस गांव हुआ है। लेकिन भारत का पहला जो राज्य था वो था तेलंगाना, जो ओडीएफ फ्री हुआ था। ठीक है, तो ये रहा Telangana top in highest number of ODF open defending village, इसको अलग से आप लोग याद रखना। नेक्स्ट है, हाल में किस देश ने तनाव के चलते अमेरिकी कार्रवाई के जवाब में यूक्रेन की सीमा पर सैन्य अभ्यास किया है और अपने एक लाख सैनिक सैनिक भी तैनात कर दिए? तो ये रसिया ने काम किया है। और कहां पर इसने घेर लिया है यूक्रेन का? क्रीमिया नामक, क्राइमा नामक एक प्रकार का शहर है, उस पर धावा बोल दिया रसिया ने। कब से बोला है? ये बोला है सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद में। पहला रसिया ऐसा यूरोप देश बना था जिसने क्या कर दिया, किसी अन्य देश पर आक्रमण करके उसकी जगह पर घेराव कर लिया। यूक्रेन रूस विवाद और अमेरिका की चेतावनी, ये था पूरा मैटर। ये देखो हमने कल आपको पूरा समझाया था, सारी संधियां हमने आपको पढ़ाई थी, यहाँ पर सब कुछ पूरा डिक्लेरेशन दिया था, क्या है क्या नहीं है, रसिया के साथ में क्राइमा शहर कहाँ पे है, क्यों ये दिक्कतें हो रही हैं, सब कुछ हमने आपको कल पढ़ाया था। एक इंटरनेशनल मुद्दा था। Russia currency rouble, capital Moscow, और आपकी प्रेसिडेंट का नाम है व्लादिमीर पुतिन, प्राइम मिनिस्टर का नाम मिखाइल मिशुस्तीन। यूक्रेन की राजधानी का नाम कीव, करेंसी का नाम है हैरविया, प्रेसिडेंट का नाम है वोलोदिमीर जेलेंस्की, प्राइम मिनिस्टर का नाम है डेनिस श्म्यहाल। ठीक है, इनको याद रखिए। किस राज्य में स्थित सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व को प्रतिष्ठित टी एक्स टू पुरस्कार दिया गया है? तो ये तमिलनाडु में स्थित है। इसके साथ में हमने आपको सारे अवार्ड कवर कराए थे, सारे टाइगर रिजर्व कवर कराए थे कल के दिन। तो याद रखना टी एक्स टू पुरस्कार दिया गया है तमिलनाडु के सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व को। नेक्स्ट है, ये 2008 में बन के तैयार हुआ था। ठीक है, क्रीमिया पहले यू, यूक्रेन का था, रूस ने मारा थप्पड़ और क्रीमिया ले लिया, लिया नहीं है सिर्फ कब्जा किया है अभी। और जो यूक्रेन है वो नाटो से कह रहा है कि मुझे, क्योंकि नॉर्थ अटलांटिक पास में है, तो मुझे नाटो का सदस्य बना दो। और रसिया अमेरिका से कह रहा है गुरु बनने मत देना। ठीक है, ये दोनों में विवाद चल रहा है।
हाल में भारत ने किस देश के साथ इकोसिस्टम को बढ़ावा देने के लिए 150 मिलियन डॉलर मूल्य की वेंचर कैपिटल स्थापित की है? भूटान, इजराइल, बांग्लादेश, संयुक्त अरब अमीरात के साथ में। तो याद रखना ये यूएई के साथ में इन्होंने क्या कर दिया, मूल्य की वेंचर कैपिटल को स्टार्ट किया है यूएई के साथ मिलकर नवाचार करने के लिए, इकोसिस्टम को बढ़ावा देने के लिए। किस राज्य के आपतानी तल्ले घा, घाटी वन्यजीव अभ्यारण्य में छिपकली की प्रजाति प्रोटोप्लेबेरस अपटानी की खोज अभी हाल में की गई है? तो याद रखना ये किस राज्य में स्थित है? तो ये अरुणाचल प्रदेश में स्थित है, ठीक है, ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। इसी के साथ में ये लिजार्ड है एक प्रकार का छिपकली। किस राज्य ने भारत का पहला अपनी तरह का पहला, ठीक है, ब्रेन हेल्थ इनिशिएटिव लॉन्च किया है? तो कर्नाटक सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया ब्रेन हेल्थ इनिशिएटिव, ठीक है, किसने लॉन्च किया है? कर्नाटक सरकार के द्वारा। हाल में सियोमारा कास्त्रो निम्न में से किस देश की महिला राष्ट्रपति बनी है? तो याद रखना होंडुरन की राष्ट्रपति बनी है और इनका नाम है सियोमारा कास्त्रो, ठीक है। पर रिपब्लिक ऑफ होंडुरस, कैपिटल का नाम है आपके सामने है, करेंसी का नाम है लेम्पीरा और प्रेसिडेंट का नाम है सियोमारा कास्त्रो जो अभी हाल में बनी है। निम्न में से कौन सी कंपनी भारत सहित भारतीय एयरटेल में एक बिलियन अमेरिकी डॉलर का निवेश करेगी? तो गूगल निवेश करेगी एक मिलियन, एक बिलियन अमेरिकी डॉलर के साथ में अपने भारत में, लेकिन किसके साथ? भारतीय एयरटेल के साथ में। और एयरटेल ने अपना पहला सोलर इनोवेशन पार्क कहां खोला? 21 मेगावाट का। तो याद रखना ये खोला है आपके महाराष्ट्र के अंदर, ठीक है। ये रहा आपका वन बिलियन रिलेशनशिप गूगल और एयरटेल के साथ का। हाल में विमोचित a little book of India celebrating 75 years of independence किसके द्वारा लिखी गई है? तो याद रखना इस पुस्तक को भी हाल में रस्किन बॉन्ड के द्वारा लिखा गया है, ठीक है। ये थी वो Current Affairs जो आपके एग्जाम के अकॉर्डिंग बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण थी, जो आप लोग मेरे साथ वीकली पूरी कवर कर चुके हो। लेकिन इसी वीक में छोटे मोटे क्वेश्चन भी आ जाते हैं जो वन लाइनर में करने योग्य होते हैं, जिनका लिखित प्रमाण कोई नहीं होता। कुछ ऐसे हैं जिसने मोदी ने किसी समिट में आयोजन किया हो, तो वो सारे क्वेश्चन हम आपको वन लाइनर कराते हैं। तो एक बार इन पे नजर डाल लो, बाकी स्लाइड आपको ये आपको पहले से पहले से मिल जाएगी। ये डेली भी हम लाते हैं, लेकिन ये वो चीजें हैं जो हम आपको लिखित में नहीं कराते, ये वन लाइनर न्यूज होती है, ठीक है। यूक्रेन, अच्छा सम्राट सिंह जी, हाँ भाई ऐसे ही मुद्दे पढ़ने में मजा आता है, ठीक है। याद रखना सबसे पहले एक न्यूज है, 2019 में 186 मिलियन की तुलना में 2022 की वैश्विक बेरोजगारी का स्तर 2007 मिलियन होने का अनुमान है। सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन 2019 में था एक सौ, एक सौ छियासी मिलियन, बेरोजगारी, और 2022 में ये बढ़ के कितनी होने की आशंका है? 207 मिलियन होने की अनुमान अभी हाल में लगाया गया। किसने? याद रखना इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। इसी के साथ 2022 में वैश्विक स्तर पर काम करने के कुल घंटे पूर्व महामारी स्तर से 2% कम होने का अनुमान है। 2022 में वैश्विक श्रम बल की भागीदारी दल दर नोवेल कोरोना वायरस रोग महामारी शुरू होने से पहले 2019 की तुलना में 1.2% अंक नीचे रहने का अनुमान लगाया गया है पिछले वर्ष से। ठीक है, मजा आ गया। अच्छा मजा सुबह आएगा, कल सुबह 5 बजे से देखना, गर्दा उड़ेगा गर्दा। बस एग्जाम टारगेट करो, अदर सब्जेक्ट पे दिमाग से फोकस करना, करंट और स्टैटिक पे फोकस मत करना, वो हम संभाल लेंगे। बस ईमानदारी से लगना, लेकिन ठीक है, ईमानदारी से, बाकी चिंता मत करो। फाउंडेड 1919, ठीक है, 1919 में आपका आईएलओ बना। डायरेक्टर जनरल का नाम है गे राइडर, फाउंडर का नाम है पेरिस पीस कॉन्फ्रेंस, अच्छा ठीक है, और हेडक्वार्टर का नाम है जिनेवा स्विट्जरलैंड। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन अगला है आरबीआई की डिजिटल भुगतान सूचकांक। सबसे पहले लिखो अभी हाल में डिजिटल सूच भुगतान सूचकांक किसने जारी किया? तो RBI reserve bank of India के द्वारा जारी किया गया। इसमें यह बताया गया है कि भारत में डिजिटल मोड के माध्यम से भुगतान की जो प्रतिक्रिया है वो सितंबर 2021 में उनतालीस दशमलव चौसठ प्रतिशत से बढ़कर 304.6 हो गई है, जो एक साल पहले महीने में कितनी थी, 217.74 से बढ़ गई है। कितना अमेजिंग डाटा आया है। मतलब अगर एक रुपया की टॉफी भी खाने गए ना तो दुकानदार से कहते हैं भैया फोन पे दे, फोन पे देना, वही प्रतिक्रिया है ये। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया 1 अप्रैल 1935, 25वें गवर्नर का नाम है शक्तिकांत दास और मुंबई महाराष्ट्र याद रखना इसका हेडक्वार्टर है। नेक्स्ट है वैश्विक फार्मे, और हाँ जो Examपुर में स्टूडेंट्स हैं जो UP POLICE, लेखपाल, किसी भी अदर स्टेट्स के एग्जाम तैयारी कर रहे हैं, वो भी परेशान ना हो। अगर आपको कोई दिक्कत हो, मान लो आप उड़ीसा से रहने वाले हो, उड़ीसा का कोई एग्जाम है तो कोई टीचर उड़ीसा को तो पढ़ाएगा नहीं, लेकिन आप लोग दिल खोल के मेरे पास कमेंट करो कि सर मैं उड़ीसा से बिलोंग करता हूं या करती हूं, मेरा एक ये एग्जाम है, या किसी भी झारखंड, उड़ीसा, मेघालय, त्रिपुरा, जहां से आप लोग बिलोंग करते हो, बस एक बार बता देना कि सर मेरा ये एग्जाम है और मुझे स्पेशल पढ़ा दो, तो किसी को पता भी नहीं चलेगा, हम आपको स्पेशल पढ़ा देंगे। क्यों? क्योंकि हम आपको ऐसी Current Affairs ही पढ़ाते हैं जो ऑल एग्जाम का तोड़ है। जिस दिन उड़ीसा आया पूरा उड़ीसा निपटा देंगे, बात खत्म। और बाई चांस उड़ीसा नहीं भी आया तो हम आपके लिए पर्सनल पढ़ा देंगे साइड में एक, एक स्टेट लास्ट में, कोई दिक्कत ही नहीं, बस बता देना, संकोच मत करना, अपना ही समझना, ठीक है, ऐसा नहीं है। और हाँ, संकोच की बात तो ऐसी है, आप लोगों ने देखा होगा, आप लोग टीचर्स का नंबर आप लोगों को मिल जाता है, आप लोग कॉल वगैरह करते होगे, कोई रिप्लाई नहीं देता होगा, है ना। मेरे पास दिन में 100 से 200 कॉल्स और कम से कम 500 से 600 स्टूडेंट्स मैसेज करते हैं। मोबाइल पे नंबर भी उनके पास है, जीमेल जो हमने दे रखी है Vishal D C A dot Exampur at the rate Gmail dot com, mail भी आती है।
है ना, और टेलीग्राम भी, लेकिन सब पे मैसेज आते हैं। लेकिन जब रात का 10 से 12 बजता है ना, उसके बाद मेरी Current Affairs तैयार होती है रात में बनना। सिंगल हम अकेले स्टूडेंट टीचर ऐसे हैं जो रूम पे अपना अकेला कारोबार खुद ही करते हैं, ठीक है। तो 10 से 12 बजे के बाद जितने भी स्टूडेंट्स का मैसेज आया था सबका रिप्लाई देना ही होता है हमें। ऐसा कोई स्टूडेंट नहीं है कॉल करते हो हम उठा नहीं पाते हैं तो खुद ही हम कॉल कर लेते हैं, लेकिन कोई स्टूडेंट ऐसा नहीं है जिसको दिक्कत होती हो। हर स्टूडेंट के पास हर चीज उपलब्ध है, किसी को कोई दिक्कत हो दिल खुले आम आपके लिए, बस कह दो एक बार। इसीलिए जॉब छोड़िए गवर्नमेंट, कुछ करना है, क्रांति लानी है इस एजुकेशन सेक्टर में, व्यूज के पीछे नहीं भागना है, बस इतना याद रखना। वैश्विक, और हाँ, और वो रिकॉर्ड बनाने का मेरा भी मन है, बात समझते हो आप लोग हो गए, सब लोग टीचर बहुत अच्छे हैं जिनका हम नाम ले नहीं लेंगे यहाँ पे, वो भी परफेक्ट हैं एकदम, लेकिन बनाने का मन है, लेकिन एक अलग क्रांति लाने का मन है, व्यूज वाला नहीं, एक क्रांति लाने का मन है जिसमें ऐसा हो कि इस, इस, इस क्लास में 5000 बच्चे लाइव थे और जितने एग्जाम की तैयारी कर रहे थे सबका सिलेक्शन हुआ। ऐसी क्रांति लाने लाएंगे और लाएंगे एक दिन, बहुत जल्दी आएगा वो दिन। वैश्विक फार्मास्यूटिक्स दिग्गज फाइजर, फाइजर इंक, जिसने फाइजर बायोएनटेक के साथ मिलकर फाइजर बायोएनटेक नाम एक वैक्सीन बनाई थी, ठीक है। इसने क्या कहा है, इंक के अध्यक्ष मुख्य कार्यकारी अल्बर्ट बेलरो को 19 जनवरी 2022 को प्रतिष्ठित उत्पत्ति पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है। और फाइजर की बात की जाए, जनवरी 1 अठारह सौ उनचास में स्थापना की पीपल का नाम है अल्बर्ट बर्डरो जो सीईओ है। चार्लेस फाइजर, चार्लेस ई आरहार्ट यहाँ के फाउंडर हैं। हेडक्वार्टर का नाम है न्यूयॉर्क। नेक्स्ट पुस्तक एक क्या है, हाँ ये चले गए हैं। तो जीवित सबसे बुजुर्ग व्यक्ति पुरुष के लिए गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में इनका नाम भी है। और ये कितना जिए हैं सर जी, 112 वर्ष तो जिए ही हैं और 113वां होने वाला था तब तक चले गए, यानी कि इनकी डेथ हो गई है। तो ए 341। सर जी आप अपना नंबर दे दो, हम परेशान नहीं करते। खुशबू कुमारी जी, अच्छा सर शादी कर लीजिए सर, क्रांति रोज होगी पाकिस्तान की, पागल हो गए क्या? जिस दिन शादी होगी ना उसी दिन भारत और रूस का मुद्दा पकड़ा देंगे, कह देंगे निम्न रिलेशन ले आओ कहाँ का है, उसी दिन सब लाइन भी आ जाएगा। इसलिए शादी नहीं कर रहे हैं गुरु, क्यों परेशान हो, ठीक है। वैसे भी घर में अकेले हैं, करनी तो पड़ेगी, है ना, पिसना तो पड़ेगा, लेकिन सोच रहे हैं अभी थोड़ा सा। लीप फ्लिपकार्ट का नया स्टार्टअप, पता है जिसको क्रांति लानी होती है ना, चाहे शादी हो जाए चाहे कुछ भी हो जाए, वो ला के रहेगा, होता है ऐसा। लीप फ्लिपकार्ट का नया स्टार्टअप प्रोग्राम है, इसे लीप अहेड भी कहा जाता है। इसका मुख्य मुख्य उद्देश्य भारत में स्टार्टअप की मदद करना है। इस लीप प्रोग्राम के तहत फ्लिपकार्ट को दो प्रोग्राम लागू करेगा, फ्लिन और आपका फ्लिन एफ एल ए। फ्लिन का फुल फॉर्म याद रखना, फ्लिप कार्ट लीप इनोवेशन नेटवर्क और एफ एल ए का फुल फॉर्म याद रखना, फ्लिपकार्ट लीप अहेड। ये हमने आपको दोनों क्वेश्चन करा दिए, याद रखना। फ्लिपकार्ट के द्वारा ये कार्यक्रम लॉन्च किया गया। लीप फ्लिप, इसमें दो अर्थ हैं, एक है फ्लिप और एक है आपका एफ एल ए, दोनों का फुल फॉर्म याद रखना। फ्लिपकार्ट की बात करते हैं तो बना 2007 में, फाउंडर सचिन बंसल, बिन्नी बंसल, की पीपल का नाम है कल्याण कृष्णमूर्ति और हेडक्वार्टर का नाम है बेंगलोर, कर्नाटक, इंडिया। नेक्स्ट है भारतीय इंटर आ, मतलब इंडिया मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट अब आता है, इसने भी हाल में क्या कहा है, 21 जनवरी 2022 को अपने 2021 के दौरान भारत की जलवायु रिपोर्ट को प्रकाशित कर दिया। भारत ने 2021 में चरम मौसम की घटनाओं के कारण 1750 लोगों की जान गंवाई है। 350 मौतों के साथ महाराष्ट्र सबसे प्रभावित राज्य था, ये इंपॉर्टेंट है। और 2021 में विभिन्न राज्यों में एक सौ बहत्तर मौतों के लिए चक्रवात जिम्मेदार थे। चक्रवात याद रखना कौन कहां से आया, ये इंपॉर्टेंट है। जारी करता है हमारा इंटर मौसम विज्ञान केंद्र। फॉर्म बना का अठारह सौ पचहत्तर में। डायरेक्टर जनरल का नाम क्या है, डी मृत्युंजय मोहन पात्रा, हेडक्वार्टर दिल्ली में। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनता है, भारत का सबसे ऊंचा मौसम विज्ञान केंद्र लद्दाख में पैंतीस सौ मीटर की पैंतीस सौ मीटर ही है, पैंतीस सौ मीटर की ऊंचाई पर हर्षवर्धन जी के द्वारा स्थापित किया गया। डन हो गया ना। अगला क्वेश्चन डीप सी, एक क्वेश्चन है, गहरे समुद्र के वैज्ञानिकों ने अंटार्कटिका के वेडल सागर में एक आइस फ्रिकिंग ब्रीडिंग कॉलोनी की खोज की है, एक प्रकार के फिश की। आइस फ्रिस्किस का वैज्ञानिक नाम ये है जो हम पढ़ेंगे नहीं। इस प्रजाति की खोज सबसे पहली बार फरवरी 2021 में की गई थी, ठीक है। नेक्स्ट, सामग्री निर्माता और अभिनेत, अभिनेत्री प्राजक्ता कोली भारत की पहली संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम युवा जलवायु चैंपियनशिप बनी है। पहली बनी है चैंपियन, याद रखना ये भारत की पहली महिला जिनको ये यह अवार्ड प्राप्त हुआ है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है बहुत ज्यादा। नई दिल्ली की स्थिति स्थित इंडिया गेट पर अमर जवान ज्योति के लौ को राष्ट्रीय समर स्मारक की ज्योति के लौ के साथ मिलाया गया। इस अवसर पर आयोजित समारोह की अध्यक्षता एकीकृत रक्षा स्टाफ प्रमुख राधाकृष्ण ने की थी। इंडिया गेट पर नेताजी सुभाष चंद्र बोस की एक भवन प्रतिमा स्थापित की जाएगी। पूरा देश नेताजी की 125वीं जयंती मना रहा है, परंतु जब तक ये प्रतिमा नहीं बन जाती तब तक मोदी जी ने अभी हाल में एक होलोग्राम को जारी कर दिया है। करेंगे नहीं, कर दिया है। अगला क्वेश्चन सर जी, अमेरिका की global leader approval tanker monitoring consult political intelligence के अनुसार श्री नरेंद्र मोदी जी तेरह विश्व नेताओं में इकहत्तर प्रतिशत अनुमोदन रेटिंग के साथ शीर्ष पर हैं। ये 2021 की लिस्ट है, ये दो हज़ार ये 2022 की लिस्ट है, ये 2021 की लिस्ट है, ठीक है। 21 में टॉप पर मोदी जी छियासठ परसेंट, इटली के मारियो द्रागी पैंसठ परसेंट, मैक्सिको के लोपेज ओब्राडोर तिरसठ परसेंट के साथ तृतीय स्थान पर आए हैं। और ये लिस्ट आपकी अभी वाली है, इसको भी याद रखना। नेक्स्ट है, कब तक क्लास चलेगी? बस ज्यादा नहीं चलेगी, अच्छा अड़तीस हो गया, बस खत्म ही है। वैसे ये वन लाइनर देख लो, क्योंकि सौ क्वेश्चन तो हो नहीं पाएंगे जो हम स्पेशल लाए थे। कोयला मंत्रालय में सचिव डॉक्टर अनिल कुमार जैन ने कोयला दर्पण पोर्टल को लॉन्च किया। याद रखना, कोयला दर्पण पोर्टल लॉन्च किया है, कोयला मंत्री प्रहलाद जोशी है, लॉन्च किया है सचिव अनिल कुमार के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन सर जी, आईएनएस रणवीर के अंदरूनी हिस्से में एक धमाका हुआ, इसमें तीन सैनिकों को अपनी जान गंवानी पड़ी। आईएनएस रणवीर भारतीय नौसेना के लिए बनाए गए पांच राजपूतों, यही करंट अफेयर आती है कि ये पांच राजपूत जो थे उनमें पहला कौन सा था, क्या पता यही पूछते एग्जाम वाला। तो याद रखना श्रेणी के विध्वंसक में से चौथा था ये सर जी। तो पहला कौन सा था, तो याद रखो पहले का नाम था राजपूत, दूसरे का नाम है राणा, तीसरे का नाम है रंजीत, चौथे का नाम है रणवीर जो व्हाइट है यानी कि इसमें ब्लास्ट हुआ है, और पांचवा है रणविजय। क्वेश्चन करंट अफेयर का ये है और स्टैटिक ये है। याद रखना करंट अफेयर एकमात्र ऐसा सब्जेक्ट है जिसको पढ़ने से आप स्टैटिक पूरी कवर कर सकते हो, बशर्ते कवर कराने वाला हो। करंट अपडेट के साथ में, इसको करंट अपडेट स्टैटिक कहते हैं। ठीक है, शायद आपको ये बात नहीं भी पता होगी क्योंकि इस इस हिसाब से आपने कभी देखा ही नहीं था। प्रसिद्ध पेशेवर पर्वतारोही मेजर हरिपाल सिंह अहलूवालिया का निधन हो गया। मेजर हरि सिंह पाल अहलूवालिया अर्जुन पुरस्कार 1965 में, पद्मश्री 1965 में, पद्म विभूषण 2002 में, 2009 में आजीवन उपलब्धि के लिए तेंजिंग नोर्गे राष्ट्रीय साहसिक पुरस्कार मिला। अब पूछेगा 2021 का तेंजिंग नोर्गे राष्ट्रीय साहसिक पुरस्कार किसको मिला है? प्रियंका मोहिते को। इनका नाम क्या है? याद रखना प्रियंका मोहिते इनका नाम है, प्रियंका मोहिते इनका नाम है। ये महाराष्ट्र के रहने वाली हैं और दुनिया के दसवें सबसे ऊंचे मां अन्नपूर्णा पर्वत पर चढ़ने वाली प्रथम भारतीय महिला बनी है। डन हो गया। इसी के साथ कितने हैं यार, लास्ट ही होगा। केंद्रीय मंत्री गृह केंद्रीय गृह मंत्री सहकारिता मंत्री अमित शाह वर्चुअल माध्यम से जम्मू कश्मीर में भारत का प्रथम जिला सूचकांक जारी किया है। नोट करना, भारत के अंदर पहला, ठीक है, पहला वर्चुअल माध्यम से भारत का पहला जिला सूचकांक कहां जारी किया? जम्मू कश्मीर के अंदर। ये रहा सूचकांक हमारे इनके द्वारा, ठीक है। विश्व आर्थिक मंच ने घोषणा की है कि उसकी वार्षिक बैठक कोविड महामारी के दौरान पहली बार व्यक्तिगत रूप से इस वर्ष 22 मई से 26 मई तक स्विट्जरलैंड के दावोस में की जाएगी। क्या इनकी एक बैठक? तो याद रखना वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की फाउंडर क्लाउस क्लाउस का फॉर्मेशन जनवरी 1971 में, एग्जीक्यूटिव चेयरमैन का नाम है क्लाउस शेवाब और हेडक्वार्टर कहां पे है? कॉलिंगी, ये स्विट्जरलैंड में स्थित है। पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने हाल ही में स्टार रेटिंग सिस्टम लॉन्च किया है। किसने लॉन्च किया? पर्यावरण वन क्षेत्र ने। और ये राज्य राज्य जितना भी अच्छा पर्यावरण रखेंगे उनके अनुसार इनको क्या दी जाएगी? रेटिंग रेटिंग। तो पहली बार ये रेटिंग किसी मंत्रालय ने लॉन्च की है और किसने की है? पर्यावरण और वन जलवायु मंत्रालय के द्वारा।
अगला क्वेश्चन है, Syed Modi international badminton tournament 2022 PV Sindhu won single title. तो याद रखना अभी हाल में वुमन में पीवी सिंधु ने भी हाल में Syed Modi international badminton tournament 2022 में सिंगल टाइटल का खिताब अभी हाल में जीता है, ठीक है, याद रखना। अगला है, यार कितने हैं, बस ज्यादा नहीं है, कुछ और रह गए हैं, छह सात और हैं, ठीक है, ज्यादा नहीं है, छह सात और हैं, उनको और एक बार कवर कर लो, फिर निकलते हैं आगे, बस दस मिनट, ठीक है। नेक्स्ट है, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने इक्यावन व्यक्तियों को जीवन पदक पुरस्कार 2021 प्रदान करने को मंजूरी दे दी है। इसमें छह व्यक्तियों को सर्वोच्च जीवन रक्षा पदक, छह को सर्वोच्च जीवन रक्षा पदक, सोलह को उच्चतम उत्तम जीवन रक्षा पदक और उनतीस लोगों को जीवन रक्षा पदक दिए जाएंगे। याद रखना, ये घोषणा की है हमारे रामनाथ कोविंद ने, इसकी लिस्ट हम आपको प्रोवाइड करा देंगे, ठीक है। गणतंत्र दिवस के अवसर पर इस वर्ष नौ सौ, मतलब यहां पे ये नौ सौ हटा देना, नौ सौ याद रखना, सिर्फ ये नौ सौ उनतालीस पुलिस कर्मियों को पदक से सम्मानित करने की घोषणा की गई है। सबसे ज्यादा ये पदक याद रखना जम्मू कश्मीर के पुलिस वालों को दिए जा रहे हैं। पेरू सरकार ने हाल ही में तेल रिसाव के कारण पर्यावरण आपदा घोषित कर दी, आपातकाल, और वजह क्या है? प्रशांत महासागर में करीब छह सौ बैरल तेल गिरा। स्पेन की एनर्जी फार्म रेपले का एक टैंकर था, उस टैंकर का नाम था मारे डेरिकम, ठीक है। यह एक इट मतलब इतावली टैंकर है। तेल रिसाव समुद्र के भीतर ज्वालामुखी टोंगा के विस्फोट के कारण हुआ। तो महत्वपूर्ण पॉइंट कौन सा है? ज्वालामुखी टोंगा, मारे डोरिकम और पर्यावरण आपातकाल, ये तीन पॉइंट है। कहां किसने घोषित किया, सब कुछ याद रखना। और ये टैंकर कहां का है? स्पेन का है। चार पॉइंट आपके हो गए इस क्वेश्चन से, ठीक है। नेक्स्ट है, सी एस I R ने अभी हाल में एक नई वो बनाई है कोविड नाइनटीन को चेक करने के लिए, इसका किट जिसका नाम है ओम। सो पहली स्वदेशी है, इसका नाम याद रखना। नेक्स्ट, स्वीडिश रक्षा कंपनी साब को भारतीय सशस्त्र बल द्वारा एकल शॉट एंटी आर्मर हथियार एंटी फोर की आपूर्ति के लिए अभी हाल में चुना गया है। साब को के पूपल मार्केस वेलिंगटन वर्ग हैं चेयरमैन इसके। ये कहां की कंपनी है? स्वीडिश कंपनी है। और किसने चुना है इसको? ये भारत को प्रोवाइड कराएगी असलाह, मतलब वेपन्स, भारतीय आर्मी, यानी कि सब मिला के। नीरज चोपड़ा को दिया गया है परम, परम याद रखना विशिष्ट सीमा सेवा मेडल से भी हाल में सम्मानित किया गया है नीरज चोपड़ा को। नेक्स्ट है, लखनऊ आईपीएल का नाम बदलकर या फिर लखनऊ आईपीएल को किस नाम से जाना जाएगा? लखनऊ सुपर जायंट्स नाम से जाना जाएगा लखनऊ आईपीएल की टीम। ये भी नई टीम बनी है, याद रखना। अगला है, रामगढ़ विस्तारी वन्यजीव अभ्यारण्य जो देश में प्रस्तावित पांच स्थलों में से एक है, को रूस के ब्लाद, के रूस के व्लादिवोस्तोक में होने वाले ग्लोबल टाइगर समिट से पहले औपचारिक रूप से टाइगर रिजर्व के रूप में अधिसूचित किए जाने की घोषणा कर दी गई है।
पद्मश्री सम्मानित प्रसिद्ध कथकली नृत्यांग मिलना साल्विनी का निधन हो गया। वह इटली में पैदा हुई थी और फ्रांस की नागरिक थी और उन्हों भारत की तरफ से पद्मश्री 2019 में दिया गया। अत्यंत महत्वपूर्ण है, याद रखना। नेक्स्ट, महान हॉकी खिलाड़ी चरणजीत सिंह का हाल में निधन हो गया। ये इक्यानवे साल की उम्र में इनका हुआ है निधन। इसी के साथ 75 क्वेश्चन इस क्लास में और थे, लेकिन अब वो नहीं कराएंगे। 7:45 हो गया, टाइम बहुत ज्यादा हो गया, ठीक है, टाइम आपका बहुत ज्यादा हो गया है। कोई बात नहीं, Examपुर पे जो स्टूडेंट है उनको हमने अपडेट कर दिया, समझा दिया कि आप लोग कैसे आप तैयारी कर सकते हो। वैसे हम समझाने वाले हैं ही कौन, फ्यूचर आपका है, बट फिर भी एज अ टीचर के माध्यम से समझा दिया और एज अ भाई के माध्यम से आप मेरी बात को समझ सकते हो, क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। नेक्स्ट टाइम जब भी आप क्लास में होगे तो बाकी का अपडेट अदर अदर क्वेश्चन हम आपको करवा देंगे। बट क्लास को याद रखना, जो मेरी प्रॉपर तरीके से आपको क्लास अगर चाहिए हो, वैसे आप लोग समझदार हो, ये 75 क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट थे, लेकिन खैर कोई बात नहीं। तो सबसे पहले याद रखना, कल सुबह मिलना मत भूलना एसएससी पे, ठीक है, कल सुबह मिलना मत भूलना एसएससी पे करेक्ट 5 बजे, वो क्लास जिसको, जिसकी सबसे ज्यादा आपको जरूरत है, और ये रियलिटी है। कल सुबह 5 बजे सब लोग मिलोगे एसएससी एग्जाम में Exampur पे, और शायद है कल आपके संजीत सर आपकी क्लास को कंटिन्यू करें आके, और नहीं करते हैं तो 6 बजे हमें ही करनी पड़ेगी, तो एसएससी वाली भी 6 बजे हो जाएगी। लेकिन फिलहाल अभी जो कंफर्मेशन है वो ये है कि क्लास जो होगी वो आपकी संजीत सर लेंगे Exampur पे, और हम अपनी पुरानी क्लास अपनी एसएससी एग्जाम में Exampur पे सुबह 5 बजे स्टार्ट करेंगे। 5 बजे कारण क्यों क्या है, मेरा टाइम तो हम 6 बजे कर सकते थे, लेकिन दिक्कत यह है कि उन स्टूडेंट को भी देखना है जिनको मम्मी पापा के साथ खेतों पे काम करना, करने भी जाना पड़ता था, है ना, कुछ ऐसे कामों के लिए भी जाना पड़ता था, तो ये प्रॉब्लम है, ठीक है। डिजिटल, हाँ Vishal sir digital current affair, वो टेलीग्राम चैनल है, उस पर ध्यान मत दो, ठीक है। चलिए, तो अभी फिलहाल में सेशन करेंगे समाप्त, मिलेंगे आपके सामने, मिलेंगे आपके सामने कल सुबह करेक्ट 5 बजे एसएससी एग्जाम में Exampur पे 31 जनवरी की करंट अफेयर के साथ, जिसमें 30 और 31 यानी कि आज की और कल की करंट अफेयर, कल और आज की दोनों ही करंट अफेयर मिला के 31 जनवरी को आपको मिलने वाली है। क्योंकि सोमवार को जो क्लास होती है वो थोड़ी सी लंबी होती है, क्योंकि उसमें 2 दिन की करंट होती है, ठीक है। फिर भी क्लास 1.5 घंटे से आगे नहीं जाएगी, और स्पीड बढ़ाओ Exampur में जितने स्पीड स्टूडेंट है, ताकि और अच्छा परफॉर्मेंस कर पाओ, शायद उस वजह से सिलेक्शन ना हो रहा हो, ठीक है। तो मिलेंगे आपके सामने कल सुबह करेक्ट 5 बजे एसएससी एग्जाम्स Exampur पर एक नई क्रांति के साथ। तब तक के लिए आप सभी को तहे दिल से जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।